स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज हम लोग मिले हैं यहाँ पे ग्रेविटेशन के वन शॉट के लिए। जो जो इस चैनल पे नए हैं मैं उनको बता दूं कि इस चैनल पे हम लोगों ने एक्सपेरिमेंट्स के साथ वन शॉट डालने की एक सीरीज स्टार्ट की है, जहां पे हम लोगों ने अभी तक ग्रेविटेशन से पहले जितने भी चैप्टर है, यानी कि units and measurement, motion in a straight line, motion in a plane, laws of motion, work energy, system of particles and rotational motion, सब के वन शॉट्स विद एक्सपेरिमेंट्स डाल दिए हैं। आज का जो चैप्टर है हमारे पास यानी कि ग्रेविटेशन, वो भी हम लोग वन शॉट में कंप्लीट करने वाले हैं। और इस वन शॉट के अंदर हमारे पास टॉपिक सारे हम लोग बहुत बढ़िया तरीके से कवर करेंगे। बट हाँ, अ, जो बच्चे अगेन यहाँ पे नए हैं मैं उनको बता दूं कि हम लोग यहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए भी लेक्चर्स डालते रहते हैं। अभी तक मैंने जितने भी चैप्टर्स कराए हैं लगभग सभी के सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के मिला के दो रिकॉर्डेड लेक्चर्स यहाँ पर डाले, जिसमें एक में हमने शायद पहले चार चैप्टर के और बाद में बाकी दो चैप्टर्स के सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के यहाँ पे एक एक घंटे के, डेढ़ डेढ़ घंटे के, दो दो घंटे के लेक्चर्स डाल दिए थे। आज का जो चैप्टर है यानी ग्रेविटेशन, इसमें हमारे पास एक्सपेरिमेंट से ज़्यादा एक्चुअली हम डेली लाइफ एग्जांपल से बात करेंगे। एक दो छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट देखेंगे, बट अभी तक जितने भी चैप्टर्स के उतने एक्सपेरिमेंट यहाँ पे नहीं, because ग्रेविटेशनल फोर्स है। ये एक ऐसी फोर्स है जिसको हम फंडामेंटल फोर्स कहते हैं, जो दिखती नहीं है बट होती है। और ये ऑब्वियस सी बात है कि हम यहाँ पे प्लैनेट, सैटेलाइट्स इनकी बात करने वाले हैं, तो इसलिए यहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स यानी डेमोन्स्ट्रेशन ज़्यादा नहीं होने वाली है। ऑल दो चैप्टर होने ही नहीं वाली है, मतलब ऑल दो चैप्टर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, ठीक है ना। तो सबसे पहले आओ हम एक शब्द को सीखते हैं जिसका नाम है ग्रेविटेशन। अब हर बार ग्रेविटेशनल फोर्स जब हम नाइन्थ के बच्चे को पढ़ाते हैं कि ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होती है या ग्रेविटेशन क्या होता है, तो कहीं ना कहीं ग्रेविटेशन वर्ड सुनते ही नाइन्थ के बच्चों को लगता है कि ये सिर्फ अर्थ के लिए वैलिड है या अर्थ दूसरे ऑब्जेक्ट्स पे लगाती है। बट आप सब इलेवेंथ के बच्चे हैं तो आप सब ये तो जानते ही हैं एटलीस्ट कि ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है और ग्रेविटी से ये अलग कैसे होती है। तो सबसे पहले अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं कि व्हाट इज ग्रेविटेशनल फोर्स, तो ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है? तो ग्रेविटेशनल फोर्स की अगर डेफिनेशन की बात की जाए तो a force of attraction between, अब मैं यहां पे थोड़ा कैपिटल में लिखना चाहूंगा, any two, any two objects in this universe, any two object in this universe due to their masses. यानी कि पहली बात तो आपको ये अपने दिमाग में क्लियर रखना है कि अगर दुनिया के कोई भी दो ऑब्जेक्ट्स की यहाँ पे बात की जा सकती है, यानी ऐसा नहीं है कि gravitational force is only for earth and, uh, let's say moon या earth and objects, earth and sun. Gravitational force दुनिया के हर दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में है, यानी आपके और मेरे बीच में भी है, मेरे और इस बोर्ड के बीच में भी है, मेरे और इस सीपीयू के बीच में भी है, इस कैमरे और मेरे बीच में भी है, आपके और आप इस बेड पे या जिस चेयर पे बैठे हुए उसके बीच में भी है, जिस मोबाइल या लैपटॉप पे आप इस वीडियो को देख रहे हो, टीवी पे अगर आप देख रहे हो तो उसमें और आपके बीच में भी है। दुनिया के हर दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स है। इवन आपके और, अ, जैसे अगर आप मान लो दिल्ली में रहते हो, जैसे मैं दिल्ली में रहता हूँ, तो मेरे और दुबई में खड़े हुए बुर्ज खलीफा के बीच में भी ग्रेविटेशनल फोर्स है। यानी कहने का मतलब सिर्फ ये है कि दुनिया के हर दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमेशा होती है, जो कि उनके मास की वजह से होती है, जिसको हम ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं। तो सबसे पहले, और ये मैं ज़्यादा एफर्ट से क्यों नहीं बात कर रहा, क्योंकि आप सब बच्चे इलेवेंथ के हो और आप सब जानते हो नाइन्थ से ही, नाइन्थ में भले ही बच्चों के लिए थोड़ा सा शॉकिंग होता है कि ग्रेविटेशनल फोर्स दुनिया के हर दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में, अगर आपके और मेरे बीच में भी है सर, तो हम एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट क्यों नहीं हो रहे। जैसे अगर मैं स्टाइलस को छोड़ूंगा तो ये स्टाइलस अर्थ की तरफ जा रहा है, मेरे तरफ क्यों नहीं आ रहा, अगर ये मुझसे भी अट्रैक्ट हो रहा है तो। तो आंसर बहुत सिंपल है, क्योंकि ये फोर्स मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, जो कि अभी हम पढ़ेंगे, और अर्थ पे रह के अर्थ से बड़ा मास किसी का हो नहीं सकता, जिसकी वजह से हर एक ऑब्जेक्ट अर्थ की तरफ ज्यादा अट्रैक्ट होता है। ज्यादा, ये वर्ड सही है, ये मार्कर, ये स्टाइलस मेरी तरफ भी अट्रैक्ट हो रहा है, लेकिन ये अर्थ की तरफ ज्यादा अट्रैक्ट हो रहा है, जिसकी वजह से मेरी तरफ ये नहीं आ पा रहा और अर्थ की तरफ जा रहा है। इट इज लाइक अगर एक बहुत बड़ी चुंबक है और एक बहुत छोटी चुंबक है और बीच में लोहे का टुकड़ा है, तो लोहे का टुकड़ा बड़ी चुंबक की तरफ जाएगा, स्ट्रॉन्ग चुंबक की तरफ जाएगा, बट इसका मतलब ये नहीं है कि छोटी वाले चुंबक उस लोहे पे कोई फोर्स नहीं लगा रही है, समझ रहे हो? इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है, लगा वो भी रही है बट इसकी ज्यादा है। तो दुनिया के हर दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स होती है। अब ग्रेविटेशनल फोर्स को हम लोग ग्रेविटी कब कह देते हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स को हम ग्रेविटी नाम कब दे देते हैं, तो gravitational force, gravitational force between earth and any earth and any other object, यानी कि भाई अर्थ और बाकी किसी भी ऑब्जेक्ट के बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स होगी उससे हम लोग ग्रेविटी कह देंगे। यानी कि ग्रेविटी बोलने के लिए आप में दो में से कोई एक ऑब्जेक्ट अर्थ होना जरूरी है, ये बात ध्यान रखनी है। ग्रेविटी वर्ड यूज करने के लिए आपको एक छोटी सी बात ध्यान रखनी होगी कि दो में से कोई एक ऑब्जेक्ट अर्थ जरूर होना चाहिए। यहाँ पे इसकी रिफ्लेक्शन पड़ रही है ना बोर्ड की, इसको अगर मैं नीचे लटा दूं, है ना, आप पढ़ रही है क्या, अब अब आ रही है क्या, अब कम आ रही है थोड़ी, है ना। चलो, तो अगर दो में से कोई भी एक ऑब्जेक्ट अर्थ हुआ तो हम उसे क्या नाम देंगे, ध्यान रखना ग्रेविटी। यानी कि सन और मून के बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसको आप ग्रेविटी नहीं कह सकते। सन और जुपिटर के बीच में जो फोर्स है उसको आप ग्रेविटी नहीं कह सकते। सन और मार्स के बीच में जो फोर्स है उसे आप ग्रेविटी नहीं कह सकते। मार्स और वीनस के बीच में जो फोर्स है उसे आप ग्रेविटी नहीं कह सकते। लेकिन अर्थ और मून के बीच की फोर्स को आप ग्रेविटी कह सकते हो। अर्थ और मेरे बीच की फोर्स को आप ग्रेविटी कह सकते हो। अर्थ और सन के बीच की फोर्स को आप ग्रेविटी कह सकते हो। अगर दो ऑब्जेक्ट में से कोई एक ऑब्जेक्ट अर्थ है तो उसे आप ग्रेविटी नाम दे सकते हो। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अब अगर बात करें कि ग्रेविटी क्या है, ये तो हम थोड़ा बहुत समझ गए कि ये मास की वजह से लगने वाली अट्रैक्टिव फोर्स है। बट ग्रेविटेशनल फोर्स जो है इसको कैलकुलेट कैसे करें? आप सबको पता है कि ये जो फोर्स है वो खोजी या डिस्कवर की थी सर आइजैक न्यूटन जी ने। मैं बहुत सारे वीडियोस देखता हूँ, बहुत सारे मैंने व्लॉग्स पढ़े हैं, व्लॉग्स कह रहा हूँ सॉरी, ब्लॉग्स पढ़े हैं, व्लॉग्स देखे हैं इसके ऊपर, जहाँ पे लोगों ने ये दिखाया है कि ये हमारे हिंदू धर्म में आ, कुछ लोगों ने सबसे पहले इसको डिस्कवर किया था। देखो, हर बात की हम लोग रिस्पेक्ट करते हुए बस इतना कहना चाहेंगे कि आपको एग्जाम में अगर पूछा जाए कि हु डिस्कवर्ड ग्रेविटेशनल फोर्स, तो मार्क्स तब मिलेंगे जब आप सर आइजैक न्यूटन जी लिखोगे, क्योंकि हमारी किताबें ऐसा पढ़ाती हैं। सच्चाई क्या है इसके ऊपर क्या पता फ्यूचर में जाके सच्चाई हमें पता लग जाए, बट अभी तक तो हमारी किताबों के हिसाब से ग्रेविटेशनल फोर्स को डिस्कवर किसने किया था, सर आइजैक न्यूटन ने। अब कई लोगों को बहुत बड़ी गलतफहमी है कि सर आइजैक न्यूटन जी ने ग्रेविटेशनल फोर्स को उसी दिन ढूंढ लिया जिस दिन उनके ऊपर सेब गिर गया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जिस दिन वो पेड़ के नीचे बैठे हुए थे और उनके ऊपर सेब गिर गया था, उस दिन एक थॉट प्रोसेस क्रिएट हुआ, एक सोच क्रिएट हुई कि हाँ ये सेब नीचे क्यों आया, ऊपर क्यों नहीं गया, सामने क्यों नहीं गया या वहीं क्यों नहीं रह गया। उसके बहुत समय के बाद जाके उन्होंने ग्रेविटेशनल फोर्स को डिस्कवर किया अकॉर्डिंग टू आवर बुक्स, ठीक है। अब ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है, है ना, उसके लिए हम एक लॉ पढ़ेंगे जिसको हम कहेंगे यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। तो यहाँ पे हम दो ऑब्जेक्ट्स ले रहे हैं, मैं रेफरेंस के लिए स्फेरिकल ऑब्जेक्ट्स ले रहा हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमेशा ऑब्जेक्ट स्फेरिकल ही होते हैं, ठीक है ना। कोई भी ऑब्जेक्ट के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स लग सकती है। तो हमारे पास यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट्स हैं, एक का मास m1 है और एक का मास m2 है। इन दोनों के जो सेंटर्स हैं, क्योंकि मैं इनको पॉइंट मास मान रहा हूँ, इन दोनों के जो सेंटर्स हैं उनके बीच में एक सर्टेन डिस्टेंस होगा। वो डिस्टेंस मान लेते हैं अभी के लिए आर है। इन दोनों के सेंटर्स के बीच में जो डिस्टेंस है वो आर है। तो यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन कहता है कि दुनिया के कोई भी दो ऑब्जेक्ट्स, चाहे वो अर्थ हो चाहे ना हो, कोई भी दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स होती है, कोई भी दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है इनके मासेस के प्रोडक्ट के। ये हम लोगों ने नाइन्थ क्लास में पढ़ रखा है। वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है इन दोनों के मास के प्रोडक्ट के। जितना ज्यादा मास बढ़ेगा ग्रेविटेशनल फोर्स उतनी ही ज्यादा बढ़ती चली जाएगी। सेकंड, वो जो फोर्स है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है इनके बीच के डिस्टेंस के स्क्वायर के। ध्यान रखना, इनके बीच के डिस्टेंस के स्क्वायर के। तो जो फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है मासेस के प्रोडक्ट के, और जो फोर्स होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है उनके बीच के जो सेंटर्स के बीच का डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के, है ना। ये लॉ कहता है, ये उन्होंने ऑब्जर्व किया। अब अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को कंबाइन कर देता हूं तो combining first and second, combining first and second, तो gravitational force is directly proportional to M one into में एम टू अपॉन में आर स्क्वायर आ जाएगा। एम वन इंटू में एम टू अपॉन में आर स्क्वायर आ जाएगा। तो यहां से force is equal to proportional का साइन हटा के हम यहाँ पे एक कांस्टेंट लगा देंगे जो कि हमारे लिए कैपिटल जी होने वाला, आप जानते ही हैं, और बाकी सब हमारे पास एम वन इंटू में एम टू अपॉन में आर स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हमारे पास ऑब्वियस सी बात है, हम लोग इस कैपिटल जी के बारे में बात करेंगे, बट ये वो जो अभी के लिए कांस्टेंट है, बट ये हमारे पास एक फॉर्मूला आ जाता है जिसको हम कहते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला, और जो कि आता है कैपिटल जी इंटू में एम वन इंटू में एम टू अपॉन में R square, where capital G is constant. बात करेंगे M one M two are the masses of the respective bodies and R जो है वो उनके बीच के सेंटर के बीच के एक्चुअली डिस्टेंस का स्क्वायर करना है आपको। इस ऐसा करने पे आपको फोर्स मिल जाएगी। अब यहाँ पे अगर बात करें तो ये जो कैपिटल जी है, इस कैपिटल जी को हम ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कह सकते थे, बट इसका पूरा नाम एक्चुअली में क्या होता है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। इसका पूरा नाम होता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। आज का पहला सवाल मैं आपसे पूछने जा रहा हूं, कमेंट सेक्शन पे टाइम स्टैम्प के साथ देना। लेकिन क्या आपको पता है कांस्टेंट्स दो प्रकार के होते हैं। एक कांस्टेंट जो वैसे तो कांस्टेंट होता है बट कुछ हालात चेंज करने पे वो चेंज हो जाता है, जैसे कि रेजिस्टेंस। हम लोगों ने टेंथ क्लास में इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में रेजिस्टेंस के बारे में पढ़ रखा है कि वैसे तो ये कांस्टेंट रहता है, लेकिन अगर आप लेंथ चेंज कर दो, area of cross section change कर दो, मटेरियल चेंज कर दो, तो ये चेंज हो जाएगा। ऑल्दो एक वायर के लिए ये कांस्टेंट रहता है। लेकिन कुछ कांस्टेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी वैल्यू पूरे ब्रह्मांड में हमेशा इक्वल रहती है, चाहे कुछ भी हालात हो, चाहे कुछ भी टेम्परेचर हो, प्रेशर हो, जगह हो, आप मार्स पे हो, आप चांद पे हो, आप धरती पे हो, कुछ भी कंडीशंस हो, उनकी वैल्यू सेम रहती है। उन्हें पहली बात तो यूनिवर्सल कांस्टेंट्स कहा जाता है। तो जो कैपिटल जी है वो एक यूनिवर्सल कांस्टेंट इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी वैल्यू पूरे यूनिवर्स में सेम रहती है, और वो कितनी रहती है वो हम इस वाले पेज पे बात करेंगे यूनिट के साथ।
लेकिन इसकी वैल्यू पूरे ब्रह्मांड में हमेशा इक्वल रहती है, सेम रहती है। लेकिन मैं आपसे कमेंट सेक्शन में पूछना चाहूंगा, टाइम स्टैम्प 12 मिनट के आसपास का होगा, आप मुझे बताइए कि ऐसे और कौन से कॉन्स्टेंट्स आपने आज तक पढ़े हैं जिनकी वैल्यू यूनिवर्सली कांस्टेंट रहती है, चेंज नहीं होती है। कमेंट सेक्शन में बताना है ऐसे और कौन से कॉन्स्टेंट्स आप जानते हो जिनकी वैल्यू पूरे ब्रह्मांड में आप कहीं भी घूम लो सेम रहती है। हम्म, ठीक है, आई होप आपने लिखे हो। सबसे पहला कांस्टेंट आपको याद आना चाहिए प्लैंक्स कांस्टेंट, है ना। सबसे पहला कांस्टेंट जो आपके दिमाग में चलना चाहिए वो कौन सा होना चाहिए भाई? Planck's constant. सेकेंड आपने शायद पढ़ा हो कैपिटल आर यानी गैस कांस्टेंट। प्लैंक कांस्टेंट के लिए 6.67 इंटू में 10 की 6.63 इंटू में 10 की माइनस थर्टी फोर और आर 8.314। ये कुछ ऐसे कांस्टेंट्स होते हैं जिनकी वैल्यू पूरे ब्रह्मांड में कुछ भी कर लो हमेशा सेम रहती है। तो कैपिटल जी उनमें से एक है। अब अगर मैं कैपिटल जी की यूनिट और डायमेंशंस की बात करूं, लेकिन उससे पहले अगर मैं बात करूं कि कैपिटल जी की वैल्यू क्या होती है, तो ये होती है 6.67 इंटू में 10 की पावर माइनस इलेवन। इसकी वैल्यू आपको याद रखनी है, ऑब्वियसली बात है, नाइन्थ से ही आप लोगों को शायद याद भी होगी, बट इसकी वैल्यू होती है 6.67 इंटू में 10 की पावर माइनस इलेवन। ये वैल्यू बहुत ज़्यादा छोटी है और यही रीज़न है कि ग्रेविटेशनल फोर्स को एक बहुत वीक फोर्स माना जाता है, है ना। आप समझो अर्थ जितना बड़ा मास, अर्थ जितना बड़ा मास इस स्टाइलस पे कितनी कम फोर्स लगा पा रहा है कि मेरे मस्कुलर फोर्स ने इसको कितनी आसानी से ओवरकम कर दिया। ग्रेविटेशन इतनी बड़ी अर्थ कह रही है इसको नीचे आओ, लेकिन मेरे छोटे से हाथ कह रहे हैं इसको देखो मैं ऊपर ले जाऊंगा। तो ग्रेविटेशनल फोर्स बहुत वीक फोर्स होती है। इसकी वैल्यू 6.67 इंटू में 10 के पावर माइनस इलेवन होती है और वो भी newton metre square K G minus two होती है। इसकी जो वैल्यू रहती है वो क्या रहती है? Newton metre square K G minus two. इसकी जो वैल्यू रहती है वो क्या रहती है? Newton metre square K G minus two के साथ पूरी वैल्यू। तो पूरी वैल्यू बोलना होगा तो 6.67 इंटू में 10 की power minus eleven newton metre square K G minus two. अब why newton metre square K G minus two, अच्छा वाई दिस वैल्यू, ये तो कैलकुलेटेड है, बट अगर मैं बात करूं S I unit of capital G, ये यूनिट कैसे आई है ना, आओ इसके बारे में बात करते हैं। क्या फोर्स का फॉर्मूला हमारे पास जी इंटू में एम वन इंटू में एम टू अपॉन में आर स्क्वायर आया, तो यहाँ से अगर मैं कैपिटल जी निकाल लेता हूँ तो आ जाएगा एफ इंटू में आर स्क्वायर अपॉन में आ जाएगा मेरे पास एम वन इंटू में एम टू, है ना भाई। अब इस फॉर्मूले के हिसाब से, इस फॉर्मूले के हिसाब से हमारे पास यूनिट अगर मैं निकालने जाऊं तो यूनिट ऑफ जी में सबसे पहले बात तो फोर्स की यूनिट क्या आ जाएगी, न्यूटन, डिस्टेंस क्या आ जाएगी मीटर स्क्वायर, मास क्या आ जाएगी हमारे पास केजी, और यहाँ पे भी आ जाएगी हमारे पास केजी। तो क्या हो जाएगी न्यूटन मीटर स्क्वायर और नीचे आ जाएगा हमारे पास KG minus two, newton metre square KG minus two, ठीक है जी। तो इस हिसाब से इसकी यूनिट भी आ गई। अब यहीं से हम इसके डायमेंशंस भी निकाल सकते हैं। तो कैपिटल जी के अगर डायमेंशंस निकालने की बात आई तो न्यूटन यानी कि फोर्स के डायमेंशंस हम सब जानते हैं कि M L T minus two, अब तक तो याद हो गए होंगे। मा-, अ, मीटर यानी कि लेंथ के लिए हमारे पास हो जाता है एल टू और मास के लिए हमारे पास एम की पावर माइनस टू। तो अगर मैं इसको सॉल्व कर दूंगा तो यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास एम की power minus one, L three, T की पावर माइनस टू। तो ये डायमेंशंस हमारे पास कैपिटल जी के आ जाएंगे। तो कैपिटल जी की यूनिट और डायमेंशंस हमारे पास आ जाते हैं। सही है, सही है। तो अल्टीमेटली अगर हमें ग्रेविटेशनल फोर्स निकालनी होगी तो हमारे पास दोनों ऑब्जेक्ट्स का मास होना चाहिए और उनके सेंटर के बीच का डिस्टेंस होना चाहिए, उससे हम ग्रेविटेशनल फोर्स कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। चलिए अब हम अगले टॉपिक पे आते हैं which is known as acceleration due to gravity. देखो हम सब जानते हैं कि जहां जहां फोर्स होगी वहां वहां पे एक्सेलरेशन भी होगा न्यूटन जी के सेकेंड लॉ के हिसाब से। अगर फोर्स नहीं है तो एक्सेलरेशन भी नहीं होगा। अब ग्रेविटेशनल फोर्स क्योंकि एक फोर्स है तो जब भी कोई ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे गिरता है तो उसके ऊपर हमेशा ग्रेविटेशनल फोर्स लगती है, और अगर फोर्स लगेगी तो उसके पास एक एक्सेलरेशन भी होगा जिसको हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कहेंगे। लेकिन उससे पहले आपको एक टर्म समझनी होगी विच इज फ्री फॉल, ठीक है। उससे पहले आपको एक टर्म को समझना होगा, वो टर्म है हमारे पास फ्री फॉल। अब फ्री फॉल क्या होता है, बड़ा ही कंट्रोवर्शियल वर्ड है ये एक्चुअली, मतलब था, अब तो खैर बहुत क्लियर, क्लियर है लोगों को, बट पहले ये बहुत कंट्रोवर्शियल था। आ, कभी आपको समय मिले तो गैलीलियो जी के बारे में पढ़िएगा, बहुत कुछ उन्होंने इसके ऊपर बात की थी। बट चलो अभी के लिए अगर बात करें कि what is free fall, what is free fall, free fall क्या है, तो when any object falls under the gravitational force of earth, अगर आप अर्थ पे हो तो, अगर आप मून पे हो तो मून, ऑब्वियसली बात है, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, फ्री फॉल। देखो अगर आप अर्थ पे हो तो हम अर्थ की बात कर रहे हैं अभी, ठीक है ना। अगर कोई object only under the action of, ध्यान रखना है यहाँ पे ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, when any object falls under the gravitational force of earth, अच्छा मैंने इतना इंपॉर्टेंट वर्ड लिखा ही नहीं, under the gravitational force of earth only, यानी अगर कोई ऑब्जेक्ट सिर्फ और सिर्फ अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स, अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स के अंडर गिर रहा है और उसके ऊपर कोई भी फोर्स नहीं लग रही है, तो उसे हम फ्री फॉल कहेंगे। मन में क्वेश्चन का आंसर देना, क्या ये, क्या ये फ्री फॉल है? ये जो मैं स्टाइलस ऊपर से ड्रॉप कर रहा हूं, क्या ये फ्री फॉल है? तो आंसर है ये फ्री फॉल नहीं है। ये फ्री फॉल क्यों नहीं है? क्योंकि इस पे एक्शन ऑफ ग्रेविटेशनल फोर्स तो है, लेकिन इस कमरे में हवा भी है, ठीक है ना। अच्छा, अब बताओ क्या ये फ्री फॉल है? ये नहीं। अब यहाँ पे हवा की फोर्स भी है, मेरी मस्कुलर फोर्स भी है और ग्रेविटेशनल फोर्स भी है। बट इमेजिन करो कि अगर मैं इस कमरे में वैक्यूम क्रिएट कर देता हूँ, वैक्यूम, और अब मैं अगर इसको ड्रॉप करता हूँ तो क्या ये फ्री फॉल कहलाया जाएगा? तो आंसर है हाँ, क्योंकि अब ये गिरेगा only under the action of gravitational force. तो अगर कोई भी ऑब्जेक्ट सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटेशनल फोर्स के अंडर गिरता है, उसके ऊपर कोई और एक्स वाई जेड फोर्स नहीं लगती है, तो उसे कहा जाता है फ्री फॉल, उसे कहा जाता है फ्री फॉल, ठीक है जी। अब उसी फ्री फॉल के दौरान जो एक्सेलरेशन आता है बॉडी में, उसे कहा जाता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है जी। तो when any object falls under the gravitational force of earth only, उसे क्या कहा जाता है? Free fall. अब फ्री फॉल में ही हमारे पास आता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो acceleration of a body during free fall, acceleration of a body during free fall is called, during free fall is called acceleration due to gravity, is called acceleration due to gravity. अभी मैंने आपको बताया जहां जहां फोर्स होगी वहां वहां एक्सेलरेशन होगा। अब अगर कोई object only under the action of gravitational force गिर रहा है, नीचे की तरफ गिर रहा है, तो उस पर अब मैंने बताया एक ही फोर्स लग रही होगी, वो फोर्स कौन सी होगी? तो आंसर है ग्रेविटेशनल फोर्स होगी, और फोर्स होगी तो एक्सेलरेशन होगा। तो ऐसे एक्सेलरेशन को हम कह देंगे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। अब अगेन आप, पहली बात तो हम यहाँ पे फॉर्मूला डिराइव करने जा रहे हैं। ये फॉर्मूला आप सबने नाइन्थ में भी डिराइव किया है और आप में से मोस्ट ऑफ द बच्चे इस बात को अवेयर्ड है पहले से ही। बट अगर मैं फिर भी आपसे एक सवाल पूछूं कमेंट सेक्शन पे कि अगर मैं फ्री फॉल करवा रहा हूं, ध्यान सुनना, अगर मैं फ्री फॉल करवा रहा हूं और एक सर्टेन हाइट से मैं एक हथौड़े को फेंकूं और एक पंख को फेंकूं तो पहले नीचे कौन गिरेगा? अगर मैं फ्री फॉल करवा रहा हूं, एक हथौड़े को फेंकूं और एक पंख को फेंकूं तो नीचे कौन पहले गिरेगा? तो I hope आपका आंसर होगा कि दोनों सेम गिरेंगे, क्योंकि जो फ्री फॉल होता है उसमें जो बॉडी का एक्सेलरेशन होता है, यानी एक्सेलरेशन ड्यूरिंग फ्री फॉल जो होता है, ये बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करता है मास पे।
ये मास इंडिपेंडेंट होता है, यानी अगर फ्री फॉल हो रहा है तो चाहे मैं ऊंचाई से एक पत्थर को फेंकूं, एक पंख को फेंकूं, एक हथौड़े को फेंकूं, एक गाड़ी को फेंकूं, एक सिक्के को फेंकूं, एक पेपर को फेंकूं, सब सेम टाइम पे नीचे आएंगे irrespective of their masses, because it only depends on their height. ये हम लोग नाइन्थ से पढ़ते आ रहे हैं, है ना। बट नहीं पता तो मैं आपको ये पढ़ा रहा हूँ, प्रूफ करवा रहा हूँ। बट आप सोच रहे होगे सर अगर मैं अपने घर की छत पे खड़े होके एक भारी चीज़ को फेंकूंगा और एक हल्की चीज़ को फेंकूंगा तो भारी चीज़ अक्सर जल्दी नीचे आएगी। बट ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि बेटा जब आप अपने घर की छत से फेंक रहे हो तो वहां पे एटमॉस्फेयर है, एयर है। अब एयर हल्की चीज़ों पे या जिनका सरफेस एरिया ज़्यादा होता है उन पे अपना इन्फ्लुएंस ज़्यादा लगाती है। मैं अगर आपको इसको एक बहुत छोटे से, बहुत अच्छे से एग्जाम्पल से, लेट से यहाँ पे मेरे पास दो पेपर हैं, मैं यहाँ पे इन दो पेपर से अगर आपको समझाऊं, बड़ा ही नॉर्मल तरीके से समझाऊं कि ये अगर हमारे पास दो पेपर हैं ना, अगर मैं इन दो पेपर का देखूं तो लगभग लगभग इनका सरफेस एरिया बराबर है। अब मास भी बराबर होगा बिकॉज ये लोग, ये पेपर सेम ही है लगभग। लेकिन अगर मैं इस पेपर को, इस वाले पेपर को लेट से ऐसे क्रश कर दूं, है ना, यहाँ पे अगर मैं इस पेपर को क्या कर दूं, क्रश कर दूं। अब अगर मैं इनको ड्रॉप करूं तो आप सबको पता है कि ऑब्वियस सी बात है कि जो क्रश्ड पेपर है वो जल्दी नीचे गिरेगा। अब यानी कि ये मास पे तो डिपेंड नहीं कर रहा है ना। अब होता क्या है, अब होता क्या है, अगर आपने नोटिस किया हो कि जो जिसका सरफेस एरिया पेपर का ज़्यादा है उस पर हवा का ड्रैग ज़्यादा लगता है, और हवा का ड्रैग ज़्यादा लगेगा तो ये ऐसे ऐसे आएगा, तो उसको ज़्यादा डिस्टेंस चल के नीचे आना पड़ेगा। वहीं पे इस पे हवा का ड्रैग कम है तो सीधा नीचे आता है, तो कम डिस्टेंस चलना पड़ता है, कम डिस्टेंस चलना पड़ता है तो ऑब्वियस बात है कि ये जल्दी नीचे पहुंचता है। तो पहली बात तो ये मास पे तो डिपेंड नहीं करता है। प्लस अब मैं यहाँ पे वैक्यूम नहीं क्रिएट करके दिखा सकता, तो इसलिए मैं आपको सलाह, और मैं वीडियो भी नहीं दिखा सकता बिकॉज यूट्यूब पे कॉपीराइट आ जाएगा। बट मैं आपको एक सलाह दूंगा कि आप यूट्यूब पे, अ, अभी चाहे सेशन के बाद जब भी जाके एक वीडियो सर्च करें free fall of bowling ball and feather, तो आपको एक वीडियो मिलेगी यूएस की, अमेरिका की, जहाँ पे एक अंकल एक बहुत बड़े वैक्यूम चैम्बर में है। वहाँ पे पहले वो एक बॉल को गिराते हैं, फिर एक पंख को गिराते हैं। ऑब्वियस बात है बॉल पहले गिरती है, फिर सब उस कमरे से बाहर चले जाते हैं, अंदर वैक्यूम क्रिएट कर देते हैं, उसके बाद फिर वो वहाँ पे, अ, दोनों को गिरते हैं। तो उसके बाद क्या होता है कि दोनों साथ में गिरते हैं। वो आप वीडियो देखना, आप समझ जाओ कि फ्री फॉल मास पर डिपेंड नहीं करता है। तो ये हम नाइन्थ से जानते हैं ना, ठीक है। बट हम इसको मैथमेटिकली कैसे शो कर सकते हैं कि कोई भी बॉडी अगर फ्री फॉल कर रही है तो उसका नीचे गिरने का रेट मास पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करेगा। तो ये हमारे पास अर्थ है, मान लेते हैं, है ना, मान लेते हैं कि ये अर्थ है, ठीक है। और एक ऑब्जेक्ट जो है वो यहाँ से ऊपर से गिर रहा है, ये ऑब्जेक्ट का मास एम नॉट है, अर्थ का मास एम ई है, और ये ऊपर से नीचे गिर रहा है। इसकी ज़मीन से जो हाइट है वो एच है और अर्थ का रेडियस आर ई है। तो टोटल, जो टोटल हाइट हो गई सेंटर से वो आर ई प्लस एच हो गई, है ना भाई। जो टोटल हाइट हो गई सेंटर से वो आर ई प्लस एच हो गई।
अब जो फोर्स लग रही होगी उसके ऊपर, उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है G M one M two upon में आर स्क्वायर, ठीक है। अब ग्रेविटेशनल फोर्स में जी तो जी है, एम मास ऑफ अर्थ है, M naught mass of object है, और उनके बीच का डिस्टेंस जो है वो आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर है। ऑल्सो जो फोर्स होती है आपको सबको पता है वो मास इनटू में एक्सेलरेशन भी होता है। जो फोर्स होती है वो मास इनटू में एक्सेलरेशन भी होता है। अब यहाँ पे हम एक्सेलरेशन किसका निकालने जा रहे हैं, तो यहाँ पे हम एक्सेलरेशन निकालने जा रहे हैं बॉडी का। अब अगर हम लोग बॉडी का एक्सेलरेशन निकालने जा रहे हैं तो ये ऑब्वियस सी बात हो जाती है कि यहाँ पे हम उसको, अ, मास ऑफ बॉडी बोलेंगे, है ना भाई। अ, मास की जगह मास ऑफ बॉडी आएगा। और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को हम लोग ए के बजाय जी से रिप्रेजेंट करना ज़्यादा पसंद जो है वो करते हैं। तो अगर ऐसा है तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा G M E M naught upon में नीचे आ जाएगा आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर। क्या यहाँ पे एम नॉट से एम नॉट कैंसिल हो गया? यस। तो छोटे जी का फॉर्मूला आ जाएगा capital G M E upon में आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर। अब ये फॉर्मूला जो हमारे पास लास्ट आया है, ये फॉर्मूला हमें क्या दर्शाता है? ये फॉर्मूला दर्शाता है कि जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, यानी कि जो स्मॉल जी है, इसका मास से कोई लेना देना नहीं है, ये मास इंडिपेंडेंट है, ये इसके पूरे फॉर्मूले में कहीं पे भी मास नहीं आता है, यानी कि acceleration due to gravity is independent to the mass of the body. आप नीचे यहाँ पे स्टेटमेंट भी लिख सकते हैं कि hence acceleration due to gravity is mass, acceleration due to gravity does not depend on mass of object. ये ऑब्जेक्ट के मास पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करता, इसलिए कुछ भी हो जाए वो सेम रेट से नीचे आएंगे, है ना भाई। अब ये बात तो समझ में आई कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानी कि जो जी है उसकी वैल्यू मास इंडिपेंडेंट है, यानी कि वो वैल्यू मास पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करती है, ठीक है। अब इसकी वैल्यू अर्थ के सरफेस पे कितनी होगी, यानी अगर मैं अर्थ के सरफेस पे खड़ा हुआ हूं तो इसकी वैल्यू कितनी होगी। अभी तो मैं अर्थ के सरफेस से ऊपर था, अभी तो मैं एक सर्टन हाइट पे था, लेकिन अब मैं अर्थ के सरफेस पे ही आ गया हूं, है ना भाई। अगर मैं अर्थ के सरफेस पे आ गया हूं तो यहाँ पे मेरे पास आर ई हो जाएगा और इसका मास तो एम नॉट ही रहेगा और इसका मास एम ई। अगर मैं अर्थ के सरफेस पे आ गया हूँ तो क्या हाइट जीरो हो जाएगी? यस, क्योंकि पहले मैं अर्थ के सरफेस से एच हाइट ऊपर था, अब मैं अर्थ के सरफेस पे ही हूँ, तो ऑटोमेटिकली जो डिस्टेंस है वो आर ई प्लस एच के बजाय आर ई हो जाएगा, है ना। तो इसके लिए अगर मेरे पास ग्रेविटेशनल फोर्स, अ, सॉरी छोटा जी निकालना होगा तो capital G M E upon में अब आर ई प्लस एच की बजाय मैं सिर्फ क्या पुट करूंगा, आर ई, क्योंकि मैं अर्थ के सरफेस पे हूँ, तो आर ई का स्क्वायर हो जाएगा। ये हमने नाइन्थ में भी किया है। अब कैपिटल जी की वैल्यू होती है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंटू में टेन की पावर माइनस इलेवन, जो कि आपको याद करनी है। मास ऑफ अर्थ होता है सिक्स इंटू में टेन के पावर ट्वेंटी फोर के जी, जो कि आपको याद कर लेना चाहिए, एग्जाम में गिवन आ भी सकता है नहीं भी।
रेडियस ऑफ अर्थ होता है 6.4 इंटू में 10 की पावर 6 मीटर, इसका हमें स्क्वायर करना, ये भी आपको याद कर लेना चाहिए। वैसे 6400 किलोमीटर होता है, उसको मीटर में कन्वर्ट किया तो 6.4 इंटू में 10 की पावर 6 आ गया। अब इस पूरे को अगर आप सॉल्व करोगे तो आप सबको पता है आंसर 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ जाता है। आंसर 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आया था, जिसको राउंड ऑफ करके हमने बचपन से आज तक बहुत बार 10 भी यूज किया है। लेकिन अर्थ के सरफेस पर रह के इस जी की वैल्यू हो जाती है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी अर्थ के सरफेस पर जब तक मैं हूं ये वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर रहेगी। अब सवाल ये उठता है, ये जो अर्थ के सरफेस पर रह के जो वैल्यू है वो 9.8 है, अगर मैं अर्थ के सरफेस से ऊपर जाऊंगा और अगर मैं अर्थ के सरफेस से नीचे जाऊंगा तो इस वैल्यू के साथ क्या होगा, क्या ये वैल्यू बढ़ेगी या कम होगी? तो आंसर है ये वैल्यू पहली बात तो मैक्सिमम वैल्यू है, यानी जी की वैल्यू अर्थ पे रह के 9.8 से ज़्यादा नहीं हो सकती है, यानी अर्थ के सरफेस पे इसकी वैल्यू मैक्सिमम होती है। बड़ी हैरान कर देने वाली बात है कि ऊपर जाओ तो देखो समझ में आता है, ऊपर जाऊंगा तो हाइट बढ़ेगी, ऊपर जाऊंगा तो हाइट बढ़ेगी, हाइट बढ़ेगी तो ये ऑब्वियस हो जाता है कि जो जी है वो कम हो जाएगा, है ना। लेकिन अर्थ के अंदर जाने पे भी छोटे जी की वैल्यू कम होती है, बड़ा जी तो कांस्टेंट ही है, छोटे जी की वैल्यू कम होती है। ये कैसे हो रहा है? अर्थ की वैल्यू अर्थ पे सरफेस पे, अर्थ के सरफेस पे रह के स्मॉल जी की वैल्यू मैक्सिमम क्यों है? ऊपर जाने पे कम कैसे हो रही है, नीचे जाने पे कम कैसे हो रही है, उसको मैथमेटिकली समझना है। बट ये बात ध्यान रखना कि जो जी की वैल्यू 9.8 आई है ये अर्थ पे रह के मैक्सिमम है, आप 9.8 के ऊपर ये वैल्यू नहीं लेके जा सकते, ध्यान रखिएगा। कैसे अभी हम शो करेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटा टॉपिक आ रहा है कि अर्थ पे या कहीं पे भी ग्रेविटेशनल फोर्स की क्या इंपॉर्टेंस है। ये एल के जी का टॉपिक है, मुझे लगता है पढ़ाने की उतनी ज़रूरत भी नहीं है। सोलर सिस्टम बना हुआ है अर्थ पे, एटमॉस्फेयर ग्रेविटेशनल फोर्स ने होल्ड किया हुआ है, मून और सन के ग्रेविटेशनल फोर्स से टाइड्स आती हैं। ऑल्दो आपको पता होगा होशियार बच्चों को कि अब ये गलत साबित हो चुका है, बट ठीक है, अभी तक किताबों में यही है तो अभी हम यही बोलते हैं कि टाइड्स जो आती हैं, वेव्स जो आती हैं, वो ग्रेविटेशनल फोर्स से आती हैं। ऑल्दो वो बात गलत साबित हो चुकी है, किताबों में नहीं आई है अभी। ग्रेविटेशनल फोर्स से मदद रहती है कि चीज़ें धरती पे मेंटेन रहती हैं, क्रिकेट खेल सकते हैं, गाड़ी स्पीड ब्रेकर पे जाएगी तो वापस नीचे आएगी, ग्रेविटेशनल फोर्स ना होती तो ऊपर उड़ती रहती, कोई रस्सा कूद रहा है पार्क में छलांग मारता तो ऊपर ही जाता रहता। तो आप अपने दोस्त को बेंच पीछे बेंच पे बैठे हुए ऐसे एक उंगली मारते वो ऐसे छलांग मारता और वो बस ऊपर ही जाता रहता। तो ग्रेविटेशनल फोर्स से चीज़ें धरती पे मेंटेन्ड जो है वो रहती हैं।
लेकिन आ, सवाल समझ में नहीं आता है। पहले हम ये करेंगे, कहाँ गया कि ग्रेविटी, ये जो जी की वैल्यू है ये अर्थ के सरफेस पे रह के मैक्सिमम कैसे है, अर्थ के नीचे जाने पे और अर्थ के ऊपर जाने पे ये वैल्यू कांस्टेंट, ये वैल्यू कम क्यों हो रही है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। लेकिन उससे पहले आ, मुझे यहाँ पे मैंने गलती से पीपीटी में पेजेस ऐड नहीं किए, मैं पेजेस ऐड करता हूँ फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है जी। चलिए, हाँ यार, तो पेज मैंने इसके अंदर ऐड कर दिए हैं। अब हम लोग यहाँ पे बात करने जा रहे हैं कि जी की जो वैल्यू है वो मैक्सिमम होती है at the surface of earth, है ना, यानी कि value of G is maximum at surface of earth. Earth के सरफेस पे जी की वैल्यू को हमें मैक्सिमम प्रूफ करना है। अब इसके लिए हमें यह शो करना होगा कि अगर मैं अर्थ के ऊपर जाता हूँ, मतलब अर्थ के सरफेस से ऊपर जाता हूँ या अर्थ के सरफेस से नीचे आता हूँ, दोनों ही केसेस में जी की वैल्यू जो है वो बढ़ेगी, ठीक, अ, कम होगी, ठीक है जी। अब उसके लिए हमारे पास यहाँ पे फर्स्ट केस आता है, फर्स्ट केस आता है एट हाइट। अगर मैं हाइट पे जाता हूँ तो जी की वैल्यू के साथ क्या होगा, ठीक है जी। तो let us suppose कि मैं एच हाइट पे चला जाता हूँ, है ना। मान लो अगर डायग्राम वाइज बात करें तो ये अर्थ हो गया हमारे पास, अर्थ का ये सेंटर हो गया, ये अर्थ का रेडियस हो गया, और आप उससे एक सर्टेन हाइट पे लेट से एम नॉट जो है वो एच हाइट पे चला गया, ठीक है जी। H height is from the surface, तो और टोटल हाइट हो गई आर ई प्लस एच। तो क्या ऐसा कहना ठीक है कि एज एट सरफेस, सरफेस पे रह के तो जी की जो वैल्यू है एट सरफेस, जी की जो वैल्यू है वो तो जी एम ई अपॉन में आर ई का स्क्वायर है। ये तो हम सब जानते हैं कि एट सरफेस तो जी की वैल्यू ये रहती है, ठीक है। इसको आप चाहे फर्स्ट इक्वेशन मान लो। अब अगर मैं एट सर्टेन हाइट चला गया, एट हाइट एच चला गया, तो हाइट एच पे जो जी की वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, जी मास ऑफ अर्थ अपॉन में क्या मुझे आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर करना होगा, तो आंसर है हाँ। अब देखा जाए तो यहाँ पे वैसे तो साबित हो जाता है क्योंकि डिनोमिनेटर में पहले आर ई था, अब आर ई प्लस एच हो गया है, यानी कि डिनोमिनेटर अगर बढ़ गया है तो ऑटोमेटिकली साबित हो जाता है कि डिनोमिनेटर के बढ़ने से ओवरऑल वैल्यू कम होती है। बट हमें इसको जो at surface of earth जी है उससे कंपेयर करना है, तो उसके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, ध्यान सुनिएगा। मैं डिनोमिनेटर में ही क्या कर रहा हूँ, जो एच है उसको आर ई से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ और आर ई से डिवाइड कर रहा हूँ। ऐसा क्यों कर रहा हूँ, ताकि यहाँ पे आर ई का जो स्क्वायर है वो कॉमन आ जाए, है ना, आर ई का स्क्वायर जो है वो कॉमन आ जाए। इससे क्या होगा आपको बताता हूँ। लेकिन यहाँ पे भी आर ई हो गया, अब यहाँ पे भी आर ई हो गया, तो जी एम ई अपॉन में, और क्योंकि यहाँ पे होल स्क्वायर है तो आर ई का स्क्वायर मैंने कॉमन ले लिया। अब अंदर बच जाएगा वन प्लस आर ई अगर बाहर आ चुका है तो one plus H by R E बच जाएगा और इसका होल स्क्वायर बच जाएगा। अब ऐसा इसलिए किया ताकि G M upon R E छोटा जी हो जाए, एट सरफेस वाला हो जाए। अब इसको अगर मैं ऊपर ले जाता हूँ तो जी हाइट पे हमारे पास क्या हो जाएगा, जी एम ई अपॉन में आर ई का स्क्वायर। और अगर मैं इस पूरे तिगड़मबाजी को ऊपर ले जाता हूँ, one plus H by R E को ऊपर ले जाता हूँ, one plus H upon R E के स्क्वायर को ऊपर ले जाऊंगा तो पावर माइनस टू हो जाएगी। अब जी हाइट पे अगर आप इसको पहचान रहे हो तो ये G at the surface of earth है, तो जी हाइट पे हो गया जी, और यहाँ पे आ गया वन प्लस एच अपॉन में आर ई की पावर माइनस टू। अब यहाँ पे आते आते मैथ्स का एक बाइनोमियल एक्सपेंशन का फॉर्मूला लगेगा। ये आप में से कुछ बच्चों ने हो सकता है मैथ्स में पढ़ लिया हो और कुछ बच्चे आगे जाके पढ़े, मुझे नहीं पता आपने वो चैप्टर कर लिया कि नहीं कर लिया, इस साल आ रहा है नहीं आ रहा, लेकिन मैथ्स का एक बाइनोमियल एक्सपेंशन है जो क्या कहता है कि अगर इसको मैं येलो कलर से लिखता हूं ताकि हाईलाइट हो जाए, अगर कोई फ्रैक्शन है जो कि वन प्लस ए बाय बी की पावर एन है, है ना, अगर कोई फ्रैक्शन है जो one plus A by B की पावर एन की फॉर्म में है और ए जो है वो काफी छोटा है बी से, दोबारा बोल रहा हूं, अगर कोई फ्रैक्शन किस फॉर्म में है, one plus A by B की पावर एन की फॉर्म में है एंड ए जो है वो अगर बहुत ज्यादा छोटा है बी से, तो हम ये जो पावर है उसको आगे लेके आ सकते हैं। देन ध्यान रखिएगा कि one plus A by B की पावर एन जो है इस पावर को हम आगे लेके आ सकते हैं और one plus N A by B हो जाएगा। ये मैथ्स का एक नियम है, ध्यान रखिएगा। अगर कोई चीज़ one plus A by B की पावर एन की फॉर्म में और ए अगर बहुत छोटा है, ए अगर बहुत छोटा है बी से, तो पावर को आप उस फ्रैक्शन के आगे लेके आ सकते हो। पहली बात तो क्या ये one plus A by B की पावर एन की फॉर्म में है? हाँ है। क्या इसमें ए जो है वो बी से बहुत छोटा है? अब जो रेडियस ऑफ अर्थ होता है वो कितना होता है? तो अर्थ का radius six four double zero kilometre होता है। और यहाँ पे आप कितना ऊपर जाओगे आप मुझे बताओ। अगर आप माउंट एवरेस्ट के चोटी पे भी चढ़ गए जो कि सरफेस से सबसे ऊपर की चीज़ है, तो वहाँ पे भी जो आर होगा वो जो एच होगा वो आठ किलोमीटर नौ किलोमीटर होगा। कहने का मतलब आप सिर्फ समझो कि आप रेडियस ऑफ अर्थ के मुकाबले बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जा रहे। अगर जा रहे हो तो फिर आप नहीं कर सकते, फिर आपके डेरिवेशन यहीं खत्म हो जाती है। बट अगर one plus H by R E में ये एच बहुत छोटा है आर ई से, तो क्या मैं इस पावर को आगे लेके आ सकता हूँ? बिल्कुल लेके आ सकता हूँ। और अगर ऐसा है तो मेरे पास जी हाइट पे जो हो जाएगा वो जी वन, अब क्योंकि ये आगे आ जाएगा तो minus two H by R E हो जाएगा और ये फॉर्मूला हमारे पास फाइनल आ जाता है। ध्यान रखना है ये फॉर्मूला इज ओनली एप्लीकेबल जब हाइट आर ई से बहुत छोटी है। और ये फॉर्मूला दर्शा भी रहा है कि जो हाइट पे जाके जी है वो अर्थ के सरफेस के जी के मुकाबले कम हो जाएगा और होना भी चाहिए। ऑल दो ये चीज़ हमने यहीं पे प्रूफ कर दी थी, देखा जाए तो कि आर ई प्लस एच हो गया था, यहीं पे प्रूफ हो गई थी, बट इसको हम क्योंकि छोटे जी के साथ कंपेयर करना चाह रहे थे तो जी हाइट पे इस जी सरफेस पे इंटू में one minus two H by R E. अब वन में से कुछ भी माइनस होगा तो उस फ्रैक्शन को वो छोटा कर देगा। इसका मतलब अगर मैं हाइट पे जाऊंगा तो जी की वैल्यू हमेशा कम होगी और ये डेरिवेशन एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ओरली भी हमें समझ में आ रहा था और मैथमेटिकली भी हमने समझ, समझ लिया कि जब हम अर्थ के सरफेस से ऊपर जाते हैं तो जी की वैल्यू जो है वो कम होती है। लेकिन अगर मैं अब अर्थ के डेप्थ पे जाऊं, क्योंकि मैथ्स कहती है कि अगर मैं अर्थ के डेप्थ पे जाऊंगा तो जो ये वाला फॉर्मूला है इसके हिसाब से अगर मैं डेप्थ पे जाऊंगा तो आर कम होगा, आर कम होगा तो जी बढ़ना चाहिए। बट एक्चुअली में क्या होता है, ये बहुत ही बढ़िया एक कंसेप्ट है कि अगर मैं अर्थ के डेप्थ में जाऊंगा तो जी की वैल्यू के साथ क्या होगा। अभी तक के हिसाब से जो हमने आपको नॉलेज दी है कम ही होना चाहिए, है ना। आओ देखते हैं कैसे। तो एट डेप्थ, अब हम थोड़ा गहराई पे चले जाएंगे, ठीक है जी। अब मान लेते हैं ये हमारे पास अगेन अर्थ है भाई, और अर्थ के जो रेडियस है वो भी आपको पता है और वो है भाई आर ई, ठीक है। अब आप यहाँ पे सरफेस के बजाय यहाँ पे कहीं पे आ गए हो, ये आप हो, ठीक है जी, ये आप हो। अब आप अर्थ के डेप्थ पे आ गए हो, एक सर्टेन डेप्थ पे आ गए हो। ये हमारे पास कौन है भाई, मास ऑफ ऑब्जेक्ट है। अब यहाँ से जो डिस्टेंस बचा, अगर आप, अगर आप ऊपर से नीचे डी डेप्थ पे आए हो तो ये आर ई माइनस डी हो जाएगा, है ना। ये जो डिस्टेंस है हमारे पास सेंटर से वो आर ई माइनस डी हो जाएगा। अगर आप डी डेप्थ पे नीचे आ गए हो तो डिस्टेंस हो जाएगा आर ई माइनस डी, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं एट सरफेस, सरफेस की अगर मैं बात करूं तो सरफेस पे रह के जो जी की वैल्यू होती है वो तो again G mass of earth upon में आर ई का स्क्वायर होती है, अगेन ये हम जानते हैं, ठीक है। अब अगर मैं डेप्थ पे जाऊंगा, सबसे इंटरेस्टिंग बात यहां से शुरू होती है कि एट डेप्थ, अगर मैं एक सर्टेन डेप्थ पे चला गया, एक सर्टेन गहराई पे चला गया, तो डेप्थ पे जाके जी एम ई अपॉन में क्या आर ई का स्क्वायर की बजाय मुझे लिखना होगा आर ई माइनस डी। अब इस पूरे स्टेटमेंट में मैंने एक चीज गलत लिखी है, क्या आप कमेंट सेक्शन पे बता सकते हो कि मैंने यहाँ पे जानबूझ के क्या गलत लिखा है ताकि आप बता सको। अगर ये आपने डेरिवेशन पहली बार की है, पहली बार कर रहे हो तो आप ये नहीं ढूंढ पाओगे, लेकिन अगर आपने दूसरी बार की है तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे मास ऑफ अर्थ नहीं आएगा। अब पहले क्या था, जब हम लोग अर्थ के बाहर थे, अर्थ के सरफेस के बाहर थे, तो पूरी अर्थ हम पे ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रही थी। लेकिन क्या अब हम अर्थ के बाहर हैं? क्या अब हम अर्थ के बाहर हैं? तो आंसर नहीं, अब हम अर्थ के बाहर नहीं हैं, अब हम अर्थ के अंदर हैं। अब अगर हम लोग अर्थ के अंदर हैं तो पूरी अर्थ हम पे फोर्स नहीं लगाएगी। कितनी अर्थ हम पे फोर्स लगाएगी? तो आंसर है जितनी इसके रेडियस से बनेगी, विच इज दिस। मैं अभी शेड कर रहा हूं, हटा दूंगा, लेकिन सिर्फ इतनी अर्थ होगी अब जो आप पे फोर्स लगाएगी, बिकॉज जो बाहर की अर्थ बच गई वो आप पे ऊपर की तरफ भले ही फोर्स लगा रही हो, दाएं की तरफ लगा रही हो, बाएं, लेकिन टुवर्ड्स सेंटर वो आप पे फोर्स नहीं लगाएगी। तो अगर ऐसा है तो यहाँ पे मास ऑफ अर्थ के बजाय मास आई यानी मास ऑफ इनर अर्थ यानी अंदर की अर्थ का मास हमें यहाँ पे निकालना होगा। तो यहाँ पे सबसे बड़ा चेंज है जिस पे आपको ध्यान देना होता है। अब ये मास ऑफ इनर अर्थ तो हमारे पास है नहीं, तो अब हम इसका क्या करेंगे? तो आंसर है मास ऑफ इनर अर्थ को हम लोग कैलकुलेट करेंगे कंसेप्ट ऑफ डेंसिटी से। कैसे, आओ जरा समझें। ऑल्सो जो डेंसिटी ऑफ होल अर्थ है उसको हम बराबर मान रहे हैं डेंसिटी ऑफ इनर अर्थ से। देखो अर्थ की डेंसिटी वैसे तो अलग-अलग जगह पे अलग होती है, बट एवरेजली अर्थ की डेंसिटी को बराबर माना जाता है। तो यहाँ पे हम अर्थ की डेंसिटी को बराबर मान रहे हैं कि जो पूरी अर्थ है उसकी डेंसिटी और जो अर्थ का इनर पार्ट है उसकी डेंसिटी बराबर होगी। अब डेंसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है मास, तो पूरी अर्थ का मास एम ही है, और वॉल्यूम होगा four by three pi R cube, है ना। और इनर अर्थ जो होगी उसका मास एम आई होगा और नीचे हो जाएगा four by three pi R E minus D का होल क्यूब, क्योंकि जो इनर अर्थ है उसका रेडियस तो आर ई माइनस डी होगा। अब यहाँ पे फोर बाय थ्री पाई से four by three pi cancel हो गया, हमें मास ऑफ इनर अर्थ निकालना है जो कि आ जाएगा mass of earth R E minus D का क्यूब अपॉन में अगर ये है तो नीचे आर ई का क्यूब बच जाएगा। अब ये हमारे पास मास ऑफ इनर अर्थ आ गया और इस मास ऑफ इनर अर्थ की वैल्यू को हम लोग पुट कर देंगे। कहाँ पे पुट कर देंगे भाई? जी जो डेप्थ पे आया था हमारे पास उसका फॉर्मूला क्या आया था? G M I, G M I, अब एम आई की जगह मैं लिख रहा हूँ M E R E minus D का होल क्यूब अपॉन में आर ई का क्यूब, सही है। ये मैंने एम आई की जगह रखा है बस, और डिवाइड में हमारे पास आर ई माइनस डी तो है ही, आर ई माइनस डी का स्क्वायर तो है ही। अब यहाँ पे अगर आप थोड़ी बहुत भी मैथ्स लगाते हो तो आर ई माइनस डी के स्क्वायर से ये कैंसिल हो जाएगा, तो जी एम ई अपॉन में क्या आ जाएगा आर ई का क्यूब और ऊपर आर ई माइनस डी बच जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि स्क्वायर से ये तो कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे हम एक तिगड़मबाजी करेंगे क्या, जो जी डेप्थ है उसको मैं जी एम ई अपॉन में ये जो क्यूब है उसको क्या मैं आर ई का स्क्वायर और वहां पे एक आर ई को ले जाऊं, यानी कि समझ गए क्या किया मैंने, यहाँ पे तो मेरे पास आर ई माइनस डी था ही, नीचे आर ई का क्यूब था, तो मैंने आर ई के क्यूब को आर ई का स्क्वायर इंटू में आर ई लिख दिया। आप समझ गए होंगे मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि आर ई का जो क्यूब है उसको अगर मैं आर ई का स्क्वायर बना दूंगा तो ये वाला जो हिस्सा है आप जो देख रहे हैं ये हमारे लिए छोटा जी एट द सरफेस हो जाएगा। तो ये छोटा जी हमारे पास एट द सरफेस हो गया। अब आर ई को अगर मैं यहाँ से डिवाइड कर देता हूँ तो one minus D by R E हमारे पास आ जाता है। तो ये बेसिकली हमारे पास आ जाता है जी का फॉर्मूला। अब जो दोनों जी के फॉर्मूले हमारे पास आए, ध्यान रखें उनमें एक फर्क है। ये वाला एट हाइट का जो फॉर्मूला है आप सिर्फ और सिर्फ यूज कर सकते हो छोटी हाइट्स के लिए, ये वाला जो फॉर्मूला है। लेकिन ये डेप्थ वाला फॉर्मूला आया है ये आप किसी भी हाइट के लिए, किसी भी डेप्थ के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे हमने ऐसा कुछ भी एज्यूम नहीं किया है कि फॉर स्मॉल हाइट या स्मॉल डेप्थ, तो ये फॉर्मूला आप कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हो। सेकेंडली, क्या ये फॉर्मूला दर्शा रहा है कि डेप्थ पे जाने पे जी की वैल्यू कम होगी? तो आप जरा समझें कैसे। क्या ये पूरी की पूरी जो वैल्यू है ये वन से छोटी होगी, बिकॉज वन में से D by R E minus कर रहे हो, तो आंसर हाँ, ये पूरी वैल्यू वन से छोटी होगी। अगर ये पूरी वैल्यू वन से छोटी होगी और आप छोटी वैल्यू को जी से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कॉमन सेंस हो जाता है कि जो जी डेप्थ पे है वो छोटा हो जाएगा जी पे। अब यानी कि जी डेप्थ पे भी कम हो रहा है और जी हाइट पे भी कम हो रहा है, इसका मतलब जी की जो वैल्यू है वो अर्थ के सरफेस पे मैक्सिमम होती है। अब ये पूरी डेरिवेशन तो एग्जाम हमारे टाइम पे क्या होता था, हमारे बोर्ड के एग्जाम के टाइम पे दो नंबर की, तीन नंबर की डेरिवेशन भी आती थी, पाँच नंबर की डेरिवेशन भी आती थी। और पाँच नंबर में ऐसी बड़ी बड़ी डेरिवेशन आया जा आ जाया करती थी कि जहाँ पे हमें डेप्थ पे और हाइट पे हर जगह जाके जी की वैल्यू को प्रूफ करना होता था कि वो मैक तो पाँच नंबर में आती थी, तो हम डेप्थ पे भी करते थे, हाइट पे भी करते थे, फिर स्टेटमेंट लिखते थे। लेकिन अब क्योंकि पाँच नंबर का पूरा एक कंप्लीट क्वेश्चन आना बंद हो गया, वो पार्ट्स में आता है, इसलिए अब चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं कि आपके एग्जाम में ये आएगा कि आप पूरे डेरिवेशन करो। कोई एक हिस्सा आ सकता है कि शो करो कि जी की वैल्यू ऊपर जाने पे कम होती है, नीचे जाने पे कम होती है, और अगर आ भी गया तो फिर तीन नंबर में आएगा और आपको पूरी डेरिवेशन करनी पड़ेगी। ठीक है जी, चलो अब अगर हम लोग आगे बात करें तो इस चैप्टर में एक नया टॉपिक आता है which is Kepler's law of planetary motions. देखो हम सब जानते हैं कि प्लैनेट्स जो हैं वो सन के आसपास घूमते हैं और सैटेलाइट्स प्लैनेट्स के आसपास घूमती हैं, तो इनके लिए कुछ कानून, कुछ लॉ फॉलो होते हैं जो कि केपलर जी ने दिए थे। जॉनसन केपलर उनका पूरा नाम था, और इन्होंने सिक्सटीन सेंचुरी में ये कुछ लॉ दिए थे जो कि बहुत पुरानी बात है, और ये तीनों लॉज लगभग लगभग आज तक चले आ रहे हैं। तो केपलर जी के तीन लॉ थे, ध्यान रखना, थ्री लॉज। इसमें से हमें जो थर्ड लॉ है उसको डिराइव भी करना है इस वन शॉट के लास्ट में। इस वन शॉट के एकदम लास्ट में केपलर जी के थर्ड लॉ को हमें प्रूव भी करना है, डिराइव भी करना है। लेकिन ध्यान रहे कि केपलर जी के तीन लॉज होते हैं और इन तीनों लॉज के बारे में हमें इस चैप्टर में बात करनी है। सबसे पहला लॉ यानी कि फर्स्ट लॉ क्या कहता है? फर्स्ट लॉ कहता है केपलर जी का कि अगर, अच्छा क्या आपको ये बात पता है कि पहले के ज़माने में ये माना जाता था कि जो सन है वो अर्थ के आसपास घूम रहा है? सबको पता है।
सब ये मानते थे कि सन अर्थ के आसपास घूम रहा है। बाद में ये साबित हुआ कि ऐसा नहीं है, सन अर्थ के आसपास नहीं घूम रहा है, अर्थ सन के आसपास घूम रही है और सर्कुलर पाथ में घूम रही है। लेकिन जॉनसन केपलर जी ने यह साबित किया कि ऐसा भी नहीं है, प्लैनेट्स जो हैं वो सन के आसपास घूम तो रहे हैं, लेकिन वो कौन से पाथ में घूम रहे हैं? तो आंसर है सर्कुलर पाथ में नहीं घूम रहे हैं, इलेप्टिकल पाथ में घूम रहे हैं। अब अगर आपके पास मैथ्स है तो शायद आपको पता हो कि इलेप्टिकल पाथ के दो फोकस होते हैं, ये F1 फोकस है और ये F2 फोकस है, है ना। अगर आपने मैथ्स में ये चैप्टर पढ़ा है तो आपको पता होगा कि इलिप्स जैसे सर्कल का एक सेंटर होता है, इलिप्स के दो फोकस होते हैं। अब उसमें से एक फोकस पे सन बैठा होगा, ऐसा केपलर जी के फर्स्ट लॉ का कहना था कि एक पे बैठा होगा सन, दूसरे पे कोई नहीं, और उसके आसपास जो प्लैनेट्स हैं, कोई भी प्लैनेट है, ये ये प्लैनेट हैं, ये उसके आसपास ऐसे इलिप्टिकल पाथ में घूम रहे हैं। यानी ये कहना बिल्कुल सही होगा कि प्लैनेट जब इलिप्टिकल पाथ में घूमते होंगे तो एक ऐसा समय आता होगा जब वो प्लैनेट सन से बहुत पास भी होते होंगे और एक ऐसा भी समय आता होगा जब वो दूर होते होंगे। लेकिन प्लैनेट सन के आसपास सर्कुलर पाथ में नहीं घूम रहे हैं, इलेप्टिकल पाथ में घूम रहे हैं, ये ध्यान रखना है। तो the planets move in elliptical orbits around the sun with the sun at one of the two foci. हमेशा इलेप्टिकल पाथ के दो फोकस होते हैं, उन दो फोकस में से एक फोकस पे हमेशा आपको ध्यान रखना है कि सन बैठा होगा, दूसरे पे कोई भी नहीं बैठा होगा। ठीक है जी, ध्यान रहेगा ना। चलो सेकेंड लॉ क्या कहता है? सेकेंड लॉ बड़ा इंटरेस्टिंग लॉ है। अगेन सेकेंड लॉ ने बताया कि अगेन प्लेनेट तो ठीक है सर्कुलर पाथ में नहीं घूम रहे हैं, इलेप्टिकल में घूम रहे हैं, लेकिन और यहाँ पे हमारे पास सन है और यहाँ पे हमारे पास प्लेनेट है, लेकिन सेकेंड लॉ कहता है कि आप सब जानते हैं कि प्लेनेट को सन से जोड़ने वाली एक इमेजिनरी लाइन है, ये प्लेनेट को सन से जोड़ने वाली एक इमेजिनरी लाइन है। ठीक है, अब मैंने पाँच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीना, लेट से एक महीना, मैंने एक महीना वेट किया और एक महीने बाद मेरा प्लेनेट ट्रेवल करके यहाँ आ गया। ठीक है ना, एक महीने बाद एग्जैक्टली एक महीने बाद मेरा प्लेनेट यहाँ ट्रेवल करके आ गया। तो जो लाइन प्लेनेट को सन से जोड़ रही है, जो इमेजिनरी लाइन है, क्या उसने ये वाला एरिया कवर किया? The imaginary line joining planet to the sun, उसने ये वाला एरिया कवर किया in one month, in X days, है ना, इन एक्स डेज। अब अगर मैं फिर से किसी और टाइम पे उस प्लैनेट को सेम टाइम पीरियड के लिए ऑब्जर्व करूं, सेम टाइम पीरियड के लिए ऑब्जर्व करूं, यानी मान लो एक महीने के लिए, तो एक महीने बाद मैंने क्या देखा कि जो मेरा प्लैनेट है और जो उसके सेंटर को सन से जोड़ने वाली लाइन है वो अगेन इक्वल एरिया चल रही है in equal interval of time. यानी कि बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर मैं the line joining planet to the sun के द्वारा कवर किया गया एरिया कैलकुलेट करूं, वो लाइन जो प्लैनेट को सन से इमेजिनरी तरीके से जोड़ रही है वो कितना एरिया चलती है in given interval of time, अगर मैं कैलकुलेट करता हूं तो ये एरिया सेम टाइम में हमेशा सेम आएगा। अगर मैं यहाँ पे थर्टी डेज के लिए चलता हूँ और ये एरिया मान लो ए आता है तो थर्टी डेज में वहाँ पे भी जो ये एरिया आएगा वो सेम आएगा। अगर यहाँ का एरिया ए वन है और यहाँ का एरिया ए टू है तो ए वन और ए टू बराबर होंगे। तो imaginary line joining planet to the sun always cover, always sweep equal area in equal interval of time, ठीक है ना। अब ऐसा क्यों होता है? आपको लग रहा होगा जब प्लैनेट दूर है तो उसको ज़्यादा एरिया कवर करना चाहिए। आंसर है जब प्लैनेट पास होता है तो वो एक्चुअली याद करेंगे system of particle and rotational motion, उस चैप्टर में हमने शो किया था कि जब प्लैनेट पास आते हैं तो उनकी स्पीड भी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से उनका भले डिस्टेंस कम होता है लेकिन उनका एंगुलर डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होता है और एज अ रिजल्ट एरिया कम हो जाता है। अगेन हायर क्लासेस में हमें इसको प्रूव भी करना है, बट अभी हमें केपलर्स थर्ड लॉ की सिर्फ डेरिवेशन करनी है, वो भी इस वन शॉट के एंड में। केपलर्स थर्ड लॉ क्या कहता है, बड़ा इंटरेस्टिंग है। केपलर्स थर्ड लॉ कहता है, अच्छा ऊपर स्टेटमेंट मत पढ़ना अभी, पहले आपस में बात करते हैं इसके बारे में, ठीक है। ये हमारे पास एक अगेन सन और यहाँ पे हमारे पास आया भाई प्लैनेट, ठीक है, प्लैनेट। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, बड़ा प्यारा सवाल है कि हमारे पास आठ प्लैनेट्स हैं, ठीक है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि जुपिटर, जैसे अर्थ का जो घूमने का टाइम पीरियड है सन के आसपास वो 365 या 365.4 डेज मान लो, अब एक 365 डेज मान लेते हैं, ठीक है। मान लेते हैं कि अर्थ सन के आसपास का चक्कर 365 डेज में काट रही है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ आपके हिसाब से जो जुपिटर है जब वो अर्थ का चक्कर काटेगा तो वो 365 से कम समय लेगा या 365 से ज्यादा समय लेगा? जल्दी बताओ कमेंट सेक्शन पे आपको बताना है कि वो 365 से कम समय लेगा या वो 365 से ज्यादा समय लेगा। हम्म, कमेंट सेक्शन पे। तो आई होप आपने लिखा हो भाई, है ना। आई होप आपने लिखा हो कि वो बहुत ज़्यादा समय लेगा, क्योंकि एक तो प्लैनेट दूर है, दूसरी बात दूर होगा तो ग्रेविटेशनल फोर्स भी कम होगी, ज़्यादा डिस्टेंस भी चलना है तो समय भी बढ़ जाएगा। बेसिकली देखा जाए मोटा मोटा यही हमारा केपलर जी का थर्ड लॉ भी है। केपलर जी का थर्ड लॉ कहता है कि इमेजिन करते, पहली बात तो आप सबको पता है कि ये जो डिस्टेंस है वो वेरी करेगा ना, कब प्लैनेट जब पास आएगा तो अलग होगा, दूर जाएगा तो अलग होगा। लेकिन जो प्लैनेट का टाइम पीरियड है, जो प्लैनेट का टाइम पीरियड है, जो घूमने का टाइम पीरियड है, अगर उसका स्क्वायर देखा जाए तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा उसके एवरेज डिस्टेंस के क्यूब के। अभी ना ऐसा करते हैं, स्क्वायर और क्यूब को छोड़ देते हैं, वो तो डेरिवेशन में आएगा ही। स्क्वायर क्यूब को अगर आप छोड़ दो तो केपलर जी का थर्ड लॉ बहुत सिंपल है कि जितना प्लैनेट का डिस्टेंस सन से बढ़ेगा उतना उसका टाइम पीरियड भी बढ़ेगा, because both are directly proportional to each other. अगर आप इस वाली टर्म को छोड़ दो, स्क्वायर और क्यूब को, वो हम फॉर्मूले में प्रूव करेंगे ही। बट अगर आप ऐसा सोचो कि ये लॉ क्या कह रहा है, ये लॉ कह रहा है कि टाइम पीरियड बढ़ेगा अगर डिस्टेंस बढ़ेगा, तो अगर कोई प्लैनेट सन से दूर जाता चला जाएगा तो उसका टाइम पीरियड भी बढ़ता चला जाएगा। कैसे बढ़ेगा वो मैथ्स है कि भैया स्क्वायर पे क्यूब बढ़ेगा, यानी अगर मैं टाइम पीरियड, अगर मैं डिस्टेंस का मान लो दुगना करता हूं तो डिस्टेंस का एक्चुअली आठ गुना करके उसका स्क्वायर बढ़ेगा, समझ गए ना मतलब। तो टाइम पीरियड का square is directly proportional distance का क्यूब। तो ये डिस्टेंस एवरेज डिस्टेंस है, ध्यान रखना बेटा ना, ये डिस्टेंस एवरेज डिस्टेंस है। एवरेज डिस्टेंस बोले तो क्योंकि यहाँ पे अलग है, यहाँ पे अलग है, यहाँ पे अलग है, यहाँ पे अलग है, तो इन सबका जो एवरेज आएगा उसका जो क्यूब होगा उसके ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। बात समझ में? और इसको हम प्रूव भी करने वाले हैं इस चैप्टर के एंड में, एकदम लास्ट में इसको हम प्रूव भी करने वाले हैं। सही है, समझ गए, पक्की बात, मन में कोई सवाल? ठीक है, चलो अब हम इस चैप्टर में आगे बढ़ते हैं एक चीज की तरफ जहां पे आपको सिस्टम ऑफ वर्क एनर्जी भी याद करना होगा, और वो है ग्रेविटेशनल। ओहो, ये कहाँ से आ गई भाई मधुमक्खी? <laughs> तो यार अभी कमरे के अंदर एक मधुमक्खी आ गई थी तो उसको हटाना पड़ा। लेकिन आ, आ, बात करेंगे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की। अब ये ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है भाई? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है? क्या हम gravitational potential energy work energy में पढ़ चुके हैं? तो आंसर है हाँ। लेकिन मैंने कहा था कि वहां पे जो हमारे पास फॉर्मूला आया था एम जी एच, वो एक एक्यूरेट फॉर्मूला नहीं। याद करेंगे, जिसने वन शॉट देखा है उसको ये बात पता होगी कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला हमारे पास एम जी एच पहले ही आ चुका है, बट वो फॉर्मूला एक एक्यूरेट या एग्जैक्ट फॉर्मूला नहीं था। क्यों नहीं था एक्यूरेट या एग्जैक्ट फॉर्मूला? क्योंकि वहां पे छोटा जी आ रहा था और छोटा जी जो होता है वो हाइट के साथ चेंज होता है, बट उसमें हमने जो हाइट थी उसके साथ वेरिएशन को इंक्लूड ही नहीं किया था, तो इसीलिए वो एक्यूरेट फॉर्मूला नहीं था। लेकिन यहाँ पे हम एक नया फॉर्मूला डिराइव करने जा रहे हैं और ये फॉर्मूला क्यों बेहतर होगा, क्यों एक्यूरेट होगा, क्यों अच्छा होगा, आओ ज़रा समझें। तो यहाँ पे हमारे पास अर्थ है भाई, और हम एक ऑब्जेक्ट को कहीं से इन्फानाइट से, लेट से कहीं पे इन्फानाइट से हम मान लो इस हाइट पे लेके आए विच इज एम नॉट है, और हाइट हमारे पास ज़मीन से एच है, तो टोटल हाइट हो जाएगी इसकी एच प्लस आर ई या फिर आर ई प्लस एच, है ना। दोबारा बोल रहा हूँ, ये इन्फानाइट से ऑब्जेक्ट कहीं पड़ा हुआ था उसको यहाँ से इन्फानाइट पे लेके आए H plus R E R E plus H पे, या नीचे से उसको ऊपर लेके गए, जैसा मर्जी आप समझ लो कि हम उसको आर ई से आर ई प्लस एच, जैसे मर्जी आपके मन में आए समझ लो। हमें पोटेंशियल एनर्जी को कैलकुलेट करना है। अब इस पोटेंशियल एनर्जी को कैलकुलेट करने के दो तरीके, दो वेज होते हैं। एक होता है कि मैं इंटीग्रेशन का फॉर्मूला लगा के इसको कैलकुलेट करूं, और एक होता है कि मैं बिना इंटीग्रेशन के फॉर्मूला लगाए भी इसे कैलकुलेट कर सकता हूं अगर मैं फोर्स को कांस्टेंट मानूं। तो मुझे नहीं पता आपके स्कूल में क्या कराया जाएगा, बट जो सबसे ज़्यादा जनरल तरीके से कराया जाता है मैं उस तरीके से इसको सॉल्व करवा देता हूँ, ठीक है। तो जो कि हमारा इंटीग्रेशन वाला मेथड है। तो सबसे पहली बात तो जो छोटा सा वर्क डन होता है वो होता है फोर्स इनटू में छोटा सा डिस्प्लेसमेंट इनटू में कॉस थीटा, ये हमने फॉर्मूला पढ़ा हुआ है। अब जो वर्क डन होता है वो फोर्स, फोर्स की जगह मुझे क्या लिखना होगा, G mass of earth mass of object upon में एक्स का स्क्वायर, बिकॉज ये जो डिस्टेंस है वो बार बार वेरी कर रहा है। अगर आप मान लो इसके सेंटर से ऊपर तक गए हो तो जीरो से लेके आर ई प्लस एच तक जाएगा, तो वो वेरी करेगा, है ना, डिपेंड करता है। और ये यहाँ पे तो हमारे पास डी एक्स है। अब कॉस थीटा, अगर मैं यहाँ पे फोर्स की बात करूँ तो अर्थ उसे नीचे खींच रही है, लेकिन आप जाओ ऊपर रहे हो, है ना, तो यहाँ पे जो कॉस है वो हमारे पास कॉस 180 हो जाएगा। ये फोर्स हम किसके रिस्पेक्ट से निकाल रहे हैं, अर्थ के। अभी अर्थ चाह रही है कि ऑब्जेक्ट नीचे आए, और मान लो आप उसको सेंटर से ऊपर लेके गए हो तो कॉस 180 हो जाएगा, ठीक है। तो छोटे से वर्क डन का फॉर्मूला हमारे पास minus G M E M naught upon में एक्स स्क्वायर डी एक्स हो जाएगा। अब अगर मुझे टोटल वर्क डन निकालना है तो मुझे इंटीग्रेशन करना होगा, तो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड। अब मैं अगर यहाँ पे इंटीग्रेट करता हूँ तो इंटीग्रेशन में डी डब्ल्यू के बजाय तो मुझे डब्ल्यू मिल जाएगा। यहाँ पे मेरे पास minus G M E M naught constant आ जाएगा और नीचे मेरे पास बच जाएगा one upon x square d x. अब one upon x square d x का जो इंटीग्रेशन होता है, यहाँ पे तो हमारे पास क्या ही रहा, minus G M E M naught. अब वन अपॉन एक्स स्क्वायर का जो इंटीग्रेशन होता है, एक्स को मैं ऊपर ले जाऊंगा तो एक्स की पावर माइनस टू हो जाएगा। अब एक्स की पावर माइनस टू हो जाएगा तो पावर में एक ऐड हो जाता है और वही पावर जो है वो नीचे आ जाती है, समझ गए ना। तो यहाँ पे वर्क डन आ जाएगा minus G M E M naught और यहाँ पे माइनस वन अपॉन एक्स बच जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो work done G M E M naught upon में एक्स आ जाएगा। अब एक्स क्या है, एक्स है कितना डिस्टेंस में चला, एक्स क्या है कितना डिस्टेंस में चला। तो अगर मैं सेंटर से ऊपर गया तो G M E M naught upon में क्या हो जाएगा, आर ई प्लस एच, ये मेरे पास वर्क डन हो जाएगा। अब क्योंकि हम लोग वर्क एनर्जी में बात कर चुके हैं कि ग्रेविटेशनल फोर्स एक कंजर्वेटिव फोर्स है और उसके अगेंस्ट किया गया काम पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो जाता है, तो यहाँ से हमें पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला वर्क डन का माइनस मिलेगा। माइनस क्यों? क्योंकि अभी हमने work done by gravitational force निकाला था, तो work done by us gravitational force कैसे निकाला? मैंने एंगल क्या लिया, 180, फोर्स लग रही है नीचे, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ऊपर। अब अगर पोटेंशियल एनर्जी की बात करूं तो वर्क डन बाय अस होता है, तो वो माइनस ऑफ दिस हो जाएगा, तो माइनस ऑफ वर्क डन हो जाएगा। अब माइनस ऑफ वर्क डन क्या है? Minus G M E M naught upon में आर ई प्लस एच है। अगर आप आर ई पे गए हो तो सिर्फ आर ई हो जाएगा। देखो ये आपको पता है कि हाइट क्या लेनी है, आर एक्स क्या लेना है। अगर मैं सेंटर से अर्थ के सरफेस तक गया हूँ तो आर ई लेना है, एच तक गया हूँ तो आर ई प्लस एच हो जाएगा। तो ये हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला आ जाएगा। अब NCERT का सवाल है कि why this formula of potential energy is better than MGH, because MGH में जो छोटा जी है उसको हमने कांस्टेंट मान लिया, ऑल्दो वो कांस्टेंट नहीं होता, उसकी वैल्यू चेंज होती रहती है, उसकी वैल्यू वेरी करती रहती है, बट हमने उसको कांस्टेंट मान लिया, बट वो कांस्टेंट होता नहीं है। बट यहाँ पे हमने ऐसी कोई भी चीज़ नहीं ली है जो कांस्टेंट ना हो लेकिन कांस्टेंट ले लिया हो, तो ये आपको एक एक्यूरेट रिजल्ट देगा और करीबी रिजल्ट देगा as compare to MGH। तो ये वाला फॉर्मूला बेहतर है, काफ़ी बेहतर है, ध्यान रखना है, ठीक है ना। चलो अब हमारे पास इस चैप्टर में क्या बचता है, तो अब हमें इस चैप्टर में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़नी है जिसको हम लोग कहते हैं एस्केप वेलोसिटी, कि एस्केप वेलोसिटी क्या है। और एस्केप वेलोसिटी के बाद हम लोगों को पढ़ना है कि सैटेलाइट, सैटेलाइट्स तो आपको सबको पता है क्या होती हैं, कि जो प्लैनेट्स के आसपास घूमती हैं। हमें सैटेलाइट की वेलोसिटी और टाइम पीरियड निकालना है और वहीं से केपलर्स जी का लॉ आएगा। इसके बाद एक टॉपिक है geo stationary satellites. Geo stationary satellites हमारे सिलेबस से पता नहीं क्यों इस साल हटा दी गई, मैं आपको रफली समझा दूंगा क्योंकि पाँच मिनट का काम है कि जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स क्या होती हैं। तो और उसके बाद हमारा जो चैप्टर है वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे आओ बात करते हैं कि एस्केप वेलोसिटी क्या चीज़ है। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसकी डेरिवेशन। एस्केप वेलोसिटी क्या होता है भाई, नाम से कुछ अगर लग रहा हो आपको तो एस्केप वेलोसिटी बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। Minimum velocity by which an object is thrown vertically upward, minimum velocity by which object is thrown vertically upward to escape, to escape from gravitational force of earth, to escape from gravitational force of earth. अगर मैं ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अर्थ से एस्केप होकर बाहर जाना चाहता हूं, अगर मैं चाहता हूं कि मैं किसी ऑब्जेक्ट को कितनी ताकत से फेंकूं कि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स को ही एस्केप कर दे, भाग जाए, उसके ऊपर अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स ना लगे, तो उसे कितनी वेलोसिटी से फेंका जाए, इसको बोलते हैं एस्केप वेलोसिटी। बट क्या आपको पता है कि At surface of earth, जिसको अभी हम प्रूव भी करने वाले हैं, at surface of earth, at surface of earth escape velocity को हम वी ई से रिप्रेजेंट करते हैं। जो वी ई की वैल्यू है वो 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड है। किलोमीटर पर सेकेंड का मतलब आपको पता होना चाहिए 11,200 मीटर पर सेकेंड है। अब आज तक हम इतनी वेलोसिटी मैनुअली या किसी भी तरीके से अभी तक अचीव तो नहीं कर पाए, बट अगर हमने किसी भी चीज़ को 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से फेंका, बहुत बड़ा नंबर है, तो हमें किसी और फ्यूल की, देखो रॉकेट अलग चीज़ है, रॉकेट जब लॉन्च होते हैं तो कॉन्स्टेंटली उन पे फ्यूल की ताकत लगती रहती है, फ्यूल उन पे लगता रहता है, फ्यूल उनको धक्का मारता रहता है और ऊपर लेके जाता है। मैंने बोला है कि हमें किसी ऑब्जेक्ट को थ्रो करना है, फेंकना है, सिर्फ फेंकने से वो धरती से बाहर चला जाए, वो कितनी वेलोसिटी होनी चाहिए, इसे कहा जाता है escape velocity. And escape velocity की जो वैल्यू रहती है वो 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड रहती है। काफ़ी बड़ा, बड़े नंबर आया कहाँ से, है ना, ये नंबर कहाँ से आया, ठीक है, और इसकी डेरिवेशन करते हैं। पहले तो सबसे पहले मुझे इतना बताओ, क्या ऐसा कहना ठीक है कि किसी भी ऑब्जेक्ट की जो काइनेटिक एनर्जी अर्थ पे होगी, जिससे सॉरी कितनी, जब जब मैं किसी भी चीज़ को फेंक दूंगा बाहर, तो फेंकने पे जब वो स्पेस के बाहर चला जाएगा, या स्पेस के बाहर तो गलत शब्द है, अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स के बाहर चला जाएगा, तो उस पर क्या नहीं लग रही होगी, तो आंसर है उसके ऊपर पोटेंशियल एनर्जी नहीं लग रही होगी। बिकॉज पोटेंशियल एनर्जी कब लगती है, जब अर्थ आप पे एक फोर्स लगाती है। तो क्या ऐसा कहना ठीक है कि जिस काइनेटिक एनर्जी से मैंने उसको फेंका है इनिशियली, प्लस उसके पास जो पोटेंशियल एनर्जी होगी इनिशियल, वो बराबर होनी चाहिए kinetic energy final plus potential energy final. समझना, ये तो law of conservation of energy है। Kinetic energy initial plus potential energy initial is equal to kinetic energy final plus potential energy final. अब काइनेटिक एनर्जी इनिशियल होगी हमारे पास हाफ एम वी ई का स्क्वायर, पोटेंशियल एनर्जी का formula minus G M E M naught. अगर मैं अर्थ के सरफेस से फेंक रहा हूँ तो आर ई आ जाएगा, कुछ ऊपर से फेंक रहा हूँ तो आर ई प्लस एच आ जाएगा। क्या पोटेंशियल एनर्जी ऊपर जाके जीरो होनी चाहिए? तो आंसर है अ बिग यस, क्योंकि सरफेस पे पोटेंशियल एनर्जी, अब मैं एक, मुझे एक ऐसी जगह पे जाना है जहां पे अर्थ का ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस खत्म हो जाए, यानी पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाए। लेकिन क्या मैं चाहता हूं कि काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो जाए? क्यों? क्योंकि मैं मिनिमम वैल्यू निकालना चाह रहा हूं। मतलब मुझे इससे मतलब नहीं है कि वो ऊपर जाके भाग रहा है कि नहीं। अगर वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स को एस्केप भी कर देता है और रुक भी जाता है उसके बाद तो भी चलेगा, क्योंकि मैं मिनिमम निकाल रहा हूँ। ऑब्वियसली बात है, और तेजी से फेंकूंगा तो काइनेटिक एनर्जी भी होगी, बट मुझे अभी मिनिमम वैल्यू निकालनी है, दोनों जीरो हो जाएंगे। अब अगर ऐसा है तो हाफ एम एस्केप वेलोसिटी का square is equal to G mass of earth mass of object upon में आर ई आ जाएगा। अब मास ऑफ ऑब्जेक्ट से मास ऑफ ऑब्जेक्ट कैंसिल हो जाएगा, एस्केप वेलोसिटी का square two G M E upon में आर ई आ जाएगा। तो एस्केप वेलोसिटी आ जाएगा under root two G M E upon में आर ई। अब क्योंकि ये फॉर्मूला देखने में उतना अच्छा नहीं लग रहा, तो इसको अच्छा कैसे बनाएं? इसको अच्छा बनाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इसको आर ई से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और आर ई से डिवाइड कर रहे हैं तो नीचे स्क्वायर हो जाएगा। अब ये हमारे पास छोटा जी हो जाएगा, तो एस्केप वेलोसिटी की वैल्यू थोड़ी अच्छी दिखने लग जाएगी, यानी two G R E, two G R E, समझ गए ना। तो ये हमारे पास एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला आ गया from the surface of earth, यानी अगर मुझे अर्थ के सरफेस से किसी भी चीज़ को एस्केप करवाना है, धक्का मार के बाहर भेज देना है, तो उसे कम से कम इतनी वेलोसिटी देनी पड़ेगी। अब इसकी वैल्यू कैसे निकालें, सारी वैल्यूज पुट कर दो जो जो आप जानते हो। तो यहाँ पे हमारे पास टू की जगह टू आ गया, जी की जगह नाइन पॉइंट एट आ गया, रेडियस ऑफ अर्थ की जगह सिक्स पॉइंट फोर इंटू में टेन की पावर सिक्स आ गया। अब अगर आप इन सब की वैल्यू डाल दोगे तो इलेवन पॉइंट टू किलोमीटर पर सेकेंड आ जाएगा। तो कुल मिला के ये हमारे पास एस्केप वेलोसिटी का वैल्यू और फॉर्मूला वो आ जाएगा, ठीक है जी। तो कहने का मतलब ये है कि इतनी वेलोसिटी से अगर हम किसी भी चीज़ को धरती से बाहर फेंकते हैं विदाउट एनी कांस्टेंट फ्यूल, बस फेंक दिया, फेंक दिया, कुछ और फ्यूल व्यूल नहीं दिया। रॉक, मैं फिर बोल रहा हूँ, रॉकेट बहुत अलग साइंस पे उड़ते हैं, उनको तो कॉन्स्टेंटली फोर्स मिलती है। तो इतने वेलोसिटी देने के बाद चीज़ें धरती पे वापस कभी नहीं आएंगी, वो धरती की ग्रेविटेशनल फोर्स को एस्केप कर देंगी। ये ऑब्वियस है कि यहाँ पे हमने अर्थ के एटमॉस्फेयर को इग्नोर किया हुआ है, अर्थ के रोटेशन को इग्नोर किया हुआ है, बहुत सारे फैक्टर्स को इग्नोर करके वैल्यू आई है। और हमने तो यहाँ पे जी की वैल्यू को भी नाइन पॉइंट एट मान लिया है, जैसे जैसे ऊपर जाओगे जी की वैल्यू भी कम होगी। तो ठीक है, बहुत सारे एरर्स इसमें इन्वॉल्व हैं, बट अभी अगर हम बहुत बेसिक लेवल पर बात करें तो under root two G R E ये वैल्यू होनी चाहिए। डन है, चलो अब बात करते हैं यहाँ पे velocity and time period of satellite. क्या सैटेलाइट के बारे में आप सब जानते हैं? ऐसी कोई भी चीज जो किसके आसपास घूमती है, प्लैनेट्स के आसपास घूमती है ना, कांस्टेंट टाइम पीरियड वगैरह पे, उन्हें सैटेलाइट कहते हैं। जैसे मून एक नेचुरल सैटेलाइट है, आर्टिफिशियल सैटेलाइट तो हम आए दिन भेजते रहते हैं, आपको पता है। और ये जो फॉर्मूला हम डिराइव कर रहे हैं ये सिर्फ सैटेलाइट्स के लिए नहीं है, this formula is also valid for planets, है ना। ये फॉर्मूला हम प्लैनेट्स के लिए भी लगा सकते हैं, ये सब आपको पता होना चाहिए। यानी कि फॉर प्लैनेट्स ऑल्सो, ये फॉर्मूले हम जो प्रूफ करने जा रहे हैं ये प्लैनेट्स के लिए भी वैलिड है, for planets also. But NCERT में हेडिंग बनी हुई है ऐसे करके, तो इसलिए ऐसे लिख रहे हैं, बट ये प्लैनेट्स के लिए भी वैलिड है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। सबसे पहले हम वेलोसिटी निकालते हैं कि एक सैटेलाइट अगर सन के आस, अगर मून, अगर <laughs> एक सैटेलाइट अगर अर्थ के आसपास घूम रही है तो उसकी क्या वेलोसिटी होनी चाहिए। बहुत प्यारी सी डेरिवेशन है, आओ जरा समझें। मान लेते हैं अगेन ये अर्थ है भाई, ठीक है। अब अर्थ के आसपास कोई भी एक छोटी सी सैटेलाइट जिसको मैं एम एस कह रहा हूँ वो घूम रही है। अच्छा, हम केपलर्स का थर्ड लॉ भी प्रूफ करने जा रहे हैं ऑल्सो, एक ही तीर से बहुत सारे निशाने मार रहे हैं। Also third लॉ ऑफ केपलर भी यहाँ पे प्रूफ करेंगे हम लोग, ठीक है। चलो, तो एक सैटेलाइट है जो किसके आसपास घूम रही है भाई? आंसर है अर्थ के आसपास घूम रही है। अब अर्थ के आसपास वो घूम रही है, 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 घूम रही है। कितने डिस्टेंस पे है भाई? टोटल डिस्टेंस जो है वो कितना है? आर ई तो है ही, प्लस में एच। अब तक तो आपको आदत हो ही गई होगी, ठीक है। अब क्या इसे घूमने के लिए एक सेंट्रिपेटल फोर्स चाहिए होगी? हमने पढ़ा है लॉज ऑफ मोशन में भी, मोशन इन अ प्लेन में भी, कि जब भी कोई चीज़ सर्कुलर पाथ में घूमती है उसको घूमने के लिए एक फोर्स चाहिए होती है जिसका नाम होता है सेंट्रीपिटल फोर्स। अब सेंट्रीपिटल फोर्स इस केस में कहाँ से मिलेगी? तो आंसर है ग्रेविटेशनल फोर्स से मिलेगी। सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला होता है M V square by R. Gravitational force का फॉर्मूला होता है G M one M two by R का स्क्वायर। यहाँ पे वैल्यूज पुट कर देंगे। पहली बात तो मास ऑफ सैटेलाइट है, वेलोसिटी ऑफ सैटेलाइट का स्क्वायर है, आर हमारे पास आर ई प्लस एच है, इज इक्वल टू जी है, मास ऑफ अर्थ है, मास ऑफ सैटेलाइट है, आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर है। तो मास ऑफ सैटेलाइट से मास ऑफ सैटेलाइट कैंसिल हो जाएगा, आर ई प्लस एच से एक R E plus H cancel हो जाएगा, तो वेलोसिटी ऑफ सैटेलाइट का स्क्वायर हमारे पास आ जाएगा जी मास ऑफ अर्थ अपॉन में आर ई प्लस एच, ये आ जाएगा। अब अगर मुझे यहाँ से वेलोसिटी ऑफ सैटेलाइट निकालनी है तो उधर जाके मैं इसको अंडर रूट कर दूंगा, तो under root G M E upon में आर ई प्लस एच, तो ये हमारे पास वेलोसिटी ऑफ सैटेलाइट का फॉर्मूला आ जाएगा। तो ये हमारे पास वेलोसिटी ऑफ सैटेलाइट का फॉर्मूला आ जाएगा। वो जो आया था ये एस्केप वेलोसिटी था भाई, कितनी वेलोसिटी से किसी ऑब्जेक्ट को फेंकें कि वो धरती के ग्रेविटेशनल फोर्स को एस्केप कर दे, ये बहुत अलग था। लेकिन ये जो फॉर्मूला हमारे पास आया है, ये फॉर्मूला क्या है भाई? अर्थ की या अर्थ के आसपास घूमने वाले सैटेलाइट्स या प्लैनेट्स जो सन के आसपास घूम रहे हैं उनकी वेलोसिटी, या किसी भी चीज की वेलोसिटी जो किसी प्लैनेट या सन के आसपास घूम रही हो, उसको हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया, which is under root G M E upon में R E plus H, under root G M E upon में आर ई प्लस एच, ठीक है जी, ये आ गया हमारे पास। ऑल्सो अब यहाँ पे अगर मैं टाइम पीरियड निकालता हूँ, टाइम पीरियड का मतलब एक सैटेलाइट या प्लैनेट को पूरा एक चक्कर काटने में कितना समय लगता है, इसको हम टाइम पीरियड कहते हैं। अब टाइम पीरियड के लिए फॉर्मूला क्या लगाते हैं? डिस्टेंस एक राउंड में कितना होता है अपॉन में स्पीड, सही है। अब एक राउंड में जो डिस्टेंस होता है वो तो हमेशा टू पाई आर होता है और स्पीड हमारे पास वी होती है, टू पाई। अब आर जो है सैटेलाइट्स के लिए वो आर ई प्लस एच है, आर जो है सैटेलाइट्स के लिए वो आर ई प्लस एच है। अपॉन में आज ही हमने प्रूव किया कि जो वेलोसिटी है वो under root G मास ऑफ अर्थ अपॉन में आर ई प्लस एच है। अब इसको ऐसे तो सॉल्व करना थोड़ा मुश्किल सा लग रहा है, तो हम स्क्वेयरिंग बोथ साइड कर देंगे, है ना भाई, स्क्वेयरिंग बोथ साइड कर देंगे। मैं फिर बोल रहा हूँ, हम टाइम पीरियड का फॉर्मूला भी डिराइव करने जा रहे हैं और केपलर्स थर्ड लॉ भी डिराइव करने जा रहे हैं। स्क्वेयरिंग बोथ साइड कर देंगे, स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स। अगर मैं दोनों साइड्स पे स्क्वायर कर देता हूं तो यहां पे मेरे पास टाइम पीरियड का स्क्वायर इज इक्वल टू 2 का स्क्वायर 4 हो जाएगा, पाई का स्क्वायर पाई स्क्वायर हो जाएगा, आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर हो जाएगा, नीचे जी एम ई अपॉन में आर ई प्लस एच हो जाएगा। अब ये आर ई प्लस एच ऊपर जाके क्यूब हो जाएगा, बिकॉज स्क्वायर है ही, एक और जाके क्यूब हो जाएगा। तो 4 पाई स्क्वायर अपॉन में हमारे पास जी एम ई आ गया। क्या ये पूरा का पूरा एक कांस्टेंट है? तो आंसर है हाँ। और साथ में हमारे पास आर ई प्लस एच यानी कि डिस्टेंस का क्यूब आ गया। पहली बात तो ये केपलर्स, ओह सॉरी, पहली बात तो ये टाइम पीरियड का फॉर्मूला आ गया है। अब आपको अंदाजा भी नहीं है कि ये फॉर्मूला कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक शॉर्ट फॉर्म में एक बात बताता हूँ। अगर इस चैप्टर के अंदर मान लो एग्जाम्पल और एक्सरसाइज मिला के मान लेते हैं 40 क्वेश्चन है, तो 20 क्वेश्चन, मतलब एग्जाम्पल के रूप में ले रहा हूँ, 40 क्वेश्चन है तो 20 क्वेश्चन इस फॉर्मूले के ऊपर है। अब आप ये बात मान लो या जब आप NCERT करोगे तब मान जाओगे, यानी 40-50% सवाल जो हैं वो सिर्फ इस फॉर्मूले के ऊपर बन जाएंगे। इतना इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ध्यान रखना। लेकिन ये टाइम पीरियड का फॉर्मूला तो आ गया, साथ ही साथ क्या ऐसा कहना ठीक है कि ये पूरी की पूरी टर्म कांस्टेंट है, तो टाइम पीरियड का square is constant times R E जो कि डिस्टेंस है उसका हमारे पास क्यूब है। तो क्या टाइम पीरियड का square directly proportional to cube आ गया ऑफ डिस्टेंस, और यहाँ पे हमारे पास केपलर्स थर्ड लॉ भी प्रूफ हो जाता है कि टाइम पीरियड का square is directly proportional to cube of distance. Time period का square is directly proportional to cube of distance. तो यहाँ पे केपलर्स जी का थर्ड लॉ भी ऑटोमेटिकली प्रूव हो जाता है। समझ गए? अब सवाल उठता है कुछ चीजों का, जैसे कि सबसे पहली चीज, क्या हमारे पास वेलोसिटी का फॉर्मूला आया under root G M E upon में आर ई प्लस एच, और क्या हमारे पास टाइम पीरियड का ये फॉर्मूला आ गया। अब ध्यान सुनना, यहां मैं kinetic energy, potential energy and total energy of satellite या प्लैनेट्स, सैटेलाइट्स या प्लैनेट्स में रिलेशन निकालने जा रहा हूं। प्लैनेट्स या सैटेलाइट्स में रिलेशन निकालने जा रहा हूं। ये एक ऐसी चीज है बच्चों जो बहुत सारे बच्चे ध्यान ही नहीं देते हैं इस बात पे, और मेरा यकीन माने अगर आपने इसको ढंग से पढ़ा तो नीट में, जेई में और हमारे बोर्ड में तो खासकर बहुत मुश्किल सवालों को आप बहुत इजीली सॉल्व कर पाएंगे। एक छोटी सी ट्रिक कह लो बता रहा हूं, और वैसे तो ट्रिक नहीं है, ट्रिक तो वो होती है जो कहीं लिखी ना हो लेकिन हम बता रहे हो।
ये NCERT में लिखी हुई है, लेकिन बहुत कम बच्चे इस पे फोकस करते हैं क्योंकि टीचर्स बताते हैं इसको, इनडायरेक्टली भी बताते हैं, डायरेक्टली भी बताते हैं, बट बच्चे इस पे ध्यान नहीं देते हैं, कभी कभार टीचर भी नहीं बताते हैं, है ना। आओ जरा समझें क्या है। क्या हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला आ चुका है, minus G M E M naught, अगर ऑब्जेक्ट है या सैटेलाइट है तो एम एस हो जाएगा, अपॉन में आर ई, ये हमारे पास पोटेंशियल, अगर हम सरफेस में है तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला। अच्छा, ऑल्सो अगर मुझे काइनेटिक एनर्जी निकालनी हो तो फॉर्मूला क्या होगा, हाफ एम वी स्क्वायर, है ना, ये तो फॉर्मूला हम जानते ही हैं। अब हाफ मास ऑफ ऑब्जेक्ट या सैटेलाइट, अब वेलोसिटी का स्क्वायर, क्या वेलोसिटी का स्क्वायर की वैल्यू या वेलोसिटी हमारे पास अगर ये आया है तो वेलोसिटी का स्क्वायर हमारे पास पहले से आ चुका है क्या, जी एम ई अपॉन में, अगर मैं अर्थ के सरफेस पे हूं तो आर ई और सरफेस के ऊपर हूं तो आर ई प्लस एच आ जाएगा, ठीक है। अब यहां पे अगर आप इसको मल्टीप्लाई कर दो तो क्या काइनेटिक एनर्जी मेरे पास आ गया G M E M naught upon में आर ई का हाफ। क्या आप अगर ध्यान दें इस फॉर्मूले में तो क्या ऐसा कहना ठीक होगा कि जो काइनेटिक एनर्जी है वो half of minus of potential energy है, क्योंकि G M E M naught upon में आर ई तो पोटेंशियल एनर्जी है, बस माइनस की कमी है। तो क्या मैं इस पूरे को माइनस ऑफ पोटेंशियल एनर्जी बोल सकता हूं? तो आंसर है यस। यानी कि जो पोटेंशियल एनर्जी होता है वो basically minus twice of kinetic energy भी होता है, minus of half of kinetic energy भी होता है। इसका मतलब अगर आपने एक सैटेलाइट की पोटेंशियल एनर्जी को कैलकुलेट कर लिया तो काइनेटिक एनर्जी को अलग से कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। अगर आपने काइनेटिक एनर्जी को कैलकुलेट कर लिया तो पोटेंशियल एनर्जी को अलग से कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी जो है वो minus of double of kinetic energy है। समझ गए? अब अगर मैं यहाँ पे टोटल एनर्जी की बात करूं, बिकॉज एग्जाम में आपको टोटल एनर्जी भी निकालने को बोला जाएगा, ये ध्यान रखना हमेशा। क्या total energy potential energy plus kinetic energy होता है? तो आंसर है यस। तो टोटल एनर्जी अगर potential energy plus kinetic energy होता है तो क्या मैं पोटेंशियल एनर्जी की जगह minus twice of kinetic energy plus kinetic energy अगर लिख दूं तो टोटल एनर्जी मेरे पास माइनस ऑफ काइनेटिक एनर्जी आ जाएगा। तो टोटल एनर्जी मेरे पास माइनस ऑफ काइनेटिक एनर्जी आ जाएगा, जिसका मतलब ये है कि अगर मेरे पास काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी या टोटल एनर्जी में से कोई भी एक एनर्जी आ जाती है तो बाकी एनर्जीज मेरे लिए निकालना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। क्यों इजी हो जाता है? क्योंकि सबका मैंने आपको एक रिलेशन दे दिया है, सबका मैंने आपको एक छोटा सा फॉर्मूला डिराइव करके दे दिया है। एक एनर्जी आ गई, बाकी सारी एनर्जी आपके पास ऑटोमेटिकली आ जाएंगी। तो अगर मैं अपने बोर्ड्स के सिलेबस के हिसाब से बात करूं तो सिलेबस खत्म होता है, लेकिन यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ मैं आपको कराना चाहूँगा, वो है जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, ठीक है।
ये समझ गए सारा? चाहो तो रिवाइज कर लो कि बहुत सारे फॉर्मूले एक तरफ से एकदम से आए हैं तो आप इन्हें रिवाइज भी कर सकते हैं। बट अगर हम बात करें जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स की, तो ये क्या होती हैं, चाहे मैं इनको ओरली समझा दूं आपको, चाहे मैं आपको लिख के लिखना है तो आप लिख लेना। जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स क्या होती हैं। देखो सैटेलाइट्स मतलब जो प्लैनेट्स के चक्कर काटें। अब सैटेलाइट्स क्यों बनाई जाती हैं? वेदर फॉरकास्टिंग के लिए, सिग्नल्स के लिए, लाइव टेलीकास्ट के लिए, बहुत सारे है ना, स्पेस के बारे में स्टडी करने के लिए। अब जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स वो सैटेलाइट्स होती हैं जो अर्थ के साथ साथ सेम टाइम पीरियड पे घूमती हैं, यानी ऐसी सैटेलाइट जो अर्थ के ऊपर होंगी और जैसे जैसे अर्थ, मान लो मैं अर्थ हूँ और ये मान लेते हैं हमारे जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है, तो जैसे जैसे मैं अर्थ, जैसे जैसे मैं घूमूंगा ये सैटेलाइट्स भी अर्थ के साथ साथ घूमेंगी। तो ऐसा लगेगा कि ये, ऐसा लगेगा देखने वाले को कि ये सैटेलाइट रेस्ट पे है, है ना, क्योंकि वो साथ साथ घूम रही हैं। तो ऐसी सैटेलाइट जिनका टाइम पीरियड 24 आवर्स ही होता है और वो अर्थ के साथ साथ चक्कर काटती है, उन्हें जियो स्टेशनरी सैटेलाइट कहा जाता है। ये हमेशा इक्वेटर के ऊपर ही उड़ सकते हैं बिकॉज ग्रेविटेशनल फोर्स से उड़ेंगे, और अगर इनको अर्थ के साथ साथ घूमना है तो एक ही जगह चाहिए, वो है इक्वेटर के ऊपर, और इनका टाइम पीरियड 24 आवर्स होना चाहिए। तो परिभाषा अगर आप लिखना चाहो तो लिख लो, satellites which revolve around earth with the same time period and appears to be at rest known as geostationary satellites. Every satellite which wants to be geostationary should revolve, should revolve above equator and time period must be equals to, and time period must be equals to, time period कितना होना चाहिए भाई? 24 आवर्स, क्योंकि उसी का टाइम पीरियड अर्थ के बराबर होता है। अब इस चैप्टर में जब हम NCERT खोलते हैं, न्यूमेरिकल्स करने की कोशिश करते हैं, तो ध्यान रखना, मैं अगेन जैसे हर एक चैप्टर के सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के एमसी, अ, लेक्चर लेके आ रहा हूँ, उसके भी लेके आऊँगा, बट जब आप खुद से प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो मैं आपको पहले ही बता दूं, इस चैप्टर के न्यूमेरिकल बहुत ज़्यादा ईजी हैं। जो डिफिकल्ट है वो है कैलकुलेशन, क्योंकि mass of earth, mass of satellite, mass of Saturn, mass of Jupiter, mass of moon, radius, उनके बीच का डिस्टेंस, इनकी वैल्यू 10 की पावर्स में बहुत अजीब अजीब है, जिसकी वजह से कैलकुलेशन बहुत डिफिकल्ट हो जाती है। But overall chapter is very very easy. इस चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की अगर बात करूं तो जी की वैल्यू ऊपर नीचे जाने पे कांस्टेंट और केपलर्स थर्ड लॉ और एस्केप वेलोसिटी, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से एग्जाम में कुछ सवाल बनता है। तो सेशन को लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर ये वन शॉट अच्छा लगा है। बहुत कम समय में मैंने आपको सारे के सारे, अ, टॉपिक्स को कवर यहाँ पे किया है और आई होप इस, इसमें कोई एक्सपेरिमेंट नहीं थे, आप समझ सकते हैं क्यों, बट ठीक है। हाँ, आगे जाके हम लोग जो भी लेक्चर्स लेके आ रहे हैं सब में एक्सपेरिमेंट होंगे, इसमें नहीं है, आप समझ सकते हैं क्यों नहीं है, क्योंकि सब कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इस धरती के बाहर, मैं अब, अब, अब मेरी बात को समझना ना, हर चीज़ मैं बहुत बार बोला है कि हर चीज़ के कोई एक्सपेरिमेंट नहीं होता है। कई लोग बोलते हैं कि, अ, साइंस में हर चीज़ के एक्सपेरिमेंट है, तो उनको समझाया जाता है कि ऐसा नहीं है, या अगर है भी तो उनको ऐसे छोटे स्केल पे नहीं किया जा सकता है।
उसके लिए बहुत फंड्स चाहिए, पैसा चाहिए, तो इस चैप्टर के लिए वो नहीं है हमारे पास। लेकिन हाँ, अगला, अगला मतलब फंड्स की बात नहीं कर रहा, मतलब जगह और टाइम वो सब, लेकिन अगला चैप्टर हमारा बहुत ज़्यादा interesting, mechanical properties of solid, बहुत कुछ करेंगे वहाँ पे हम, and mechanical properties of fluid में तो मज़ा आ जाएगा आपको, ठीक है। चलो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए thank you so much, thank you.